सभी साथियों को नमस्कार, मैं हूं vimal sir और आप देख रहे हैं CG JOB EDUCATION। साथियों, CTET august 2023 बाल विकास और शिक्षण शास्त्र संपूर्ण मैराथन मैं आज इस वीडियो के माध्यम से लेकर आया हूं। इस महामैराथन में बाल विकास और शिक्षण शास्त्र को बिल्कुल शुरू से लेकर लास्ट तक हर वो टॉपिक जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, सब कुछ पढ़ेंगे, सब कुछ बात करेंगे सिर्फ एक वीडियो में। आपकी भाषा में बेहतरीन तरीके से मैं आप सभी साथियों तक इन तमाम जो टॉपिक्स को आप तक रखूंगा, आप तक साझा करूंगा। तो चलिए बाल विकास के क्लास से हम आज शुरू करते हैं। इस एक वीडियो में पूरे बाल विकास का महामैराथन मैं आज लेकर आया हूं। पुनः आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करें। सबसे शुरू वृद्धि और विकास। बात करें हम वृद्धि की, विकास की, तो परिभाषित रूप में हम चलते हैं। वृद्धि जिसको अभिवृद्धि भी कहा जाता है, अंग्रेजी में इसको ग्रोथ कहा जाता है। जब हमारे शरीर की कद, काठी, मोटाई, आकार बढ़ना शुरू होता है तो उसे वृद्धि कहा जाता है। देखो, जब हमारे शरीर की ऊंचाई बढ़ने लगी, मोटाई बढ़ने लगी, तो हम क्या कहते हैं कि इस ये बढ़ रहा है, इनमें वृद्धि हो रही है कहते हैं, इसलिए इसका नाम वृद्धि है। अर्थात इनकी जब मोटाई बढ़ेगी हमको नजर आ जाएगी, जब इनकी हाइट बढ़ेगी हम उसको देख पाएंगे, है ना। तो यहीं से स्पष्ट है। देखो भाई, यदि उस किसी भी बालक में वृद्धि हो रही है तो या तो वो मोटा हो गया या तो वो लंबा हो गया, है ना भाई, हम उसको क्या है बाहर से देख पाते हैं। तो यहां से एक और इसके जो पहलू निकल कर आती है कि यह बाह्य होता है, क्योंकि हम उसको देख पा रहे हैं, है ना भाई। तो वृद्धि क्या है, इसके लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, ऊंचाई जब बढ़ना शुरू होता है तो वही वृद्धि है। ठीक है भाई। अब वृद्धि के कुछ बिंदुओं पर हम प्रकाश डालते हैं। तो देखिए, वृद्धि कुछ समय के बाद रुक जाती है। जैसे लंबाई एक उम्र होती है, किसी भी बच्चे की हम बात करें 18, 20, 22, 23, है ना भाई, उसी उम्र तक वो बढ़ता है। उसके बाद उनकी जो हाइट है वो क्या होता है, बढ़ना रुक जाता है। तो क्या है, वृद्धि कुछ समय के बाद रुक जाती है। वृद्धि का स्वरूप बाह्य होता है। मैंने कहा किसी भी बच्चे की हाइट बढ़ रही है हम उसको देख पाते हैं, वो मोटा हो गया हम उसको देख पाते हैं। इसलिए कहते हैं ना, कैसे कितना मोटा हो गया है, बहुत दिन बाद तुमको देखा हूं, ऐसा बोलते हैं ना भाई। तो क्यों? क्योंकि उनकी मोटाई बढ़ गई है। ठीक है, इसलिए वृद्धि क्या है, बाह्य होता है।
वृद्धि का कोई क्रम नहीं होता। कहने का तात्पर्य है कि हमारी लंबाई बढ़ती है तो कभी हमारी, देखो इसमें कोई निश्चित क्रम नहीं है भाई, हमारी हाइट ही बढ़ेगी ऐसा नहीं है। कभी-कभी आप देखना छोटे हाइट के बच्चे की भी मोटाई बहुत ज्यादा हो जाती है, या लंबा बच्चा भी मोटा हो जाता है या पतला हो जाता है। जरूरी नहीं है, कभी हाइट भी बढ़ सकती है तो कभी मोटाई भी बढ़ सकती है। ठीक है, वृद्धि केवल परिमाणात्मक होता है। देखो परिणाम, भाई वृद्धि को हम परिणाम उनका प्राप्त कर सकते हैं, हम उसको माप सकते हैं ना, वृद्धि को कितना वजन है माप सकते हैं, उसके कमर की मोटाई को माप सकते हैं, है ना, उनके सीने की मोटाई को माप सकते हैं। तो ये परिमाणात्मक होता है। ठीक है भाई, उसके बाद में देखिए वृद्धि दिशाहीन होता है, इसकी कोई निश्चित दिशा नहीं है, किसी भी दिशा में उसका विकास हो जाता है। ठीक है भाई, वृद्धि होने पर विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। भाई एक बच्चे की हाइट बढ़ रही है तो जरूरी नहीं है कि उनकी हाइट बढ़ रही है तो उनका दिमाग भी बढ़े। एक बच्चे की हाइट छोटा है, नाटा है, तो वो छोटा है तो हम ये नहीं कह सकते कि तुम छोटा है तो तुम्हारा दिमाग भी कम होगा, समझ रहे हैं ना। तो ये तो वृद्धि हुआ, और वृद्धि के कुछ प्रमुख तथ्य जो कि इसी तथ्य को आपके सीटेट की परीक्षा में उठाकर डायरेक्ट पूछा जाता है, तो इन बिंदुओं को विशेष आपको ध्यान देना होगा। अब हम बात करें विकास कि आखिर ये विकास होता क्या है। विकास जिसको अंग्रेजी में डेवलपमेंट कहा जाता है। <coughs> तो देखो, गर्भ में शिशु के आने से लेकर जीवन पर्यंत तक चलने वाली प्रक्रिया का नाम ही विकास है। अर्थात जब कोई भी शिशु गर्भ में जैसे ही वो आता है उसी दिन से, अर्थात गर्भाधान से लेकर जीवन पर्यंत तक जो चलने वाली प्रक्रिया का नाम ही विकास है। जीवन भर चलते रहता है। 80 साल के उम्र में भी हम कुछ ना कुछ सीखते ही हैं। आइजेनिक ने, जो कि 1978 के अनुसार आइजेनिक ने क्या कहा है विकास के संदर्भ में, तो मानव में होने वाले परिवर्तनों का क्रम। देखो भाई, विकास को कहा है कि मानव में होने वाले परिवर्तनों का क्रम। बाल विकास के अंतर्गत उन समस्त परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है जो मानव में रचनात्मक परिवर्तन करते हुए परिपक्वता की ओर ले जाती है। ठीक है भाई, तो बाल विकास में हम इन्हीं वृद्धि और विकास के बारे में अध्ययन करते हैं।
क्लियर है? तो ये तो रहा वृद्धि। ठीक है भाई, हम वृद्धि और विकास के बीच के अंतर को बिल्कुल मैं टेबल के माध्यम से आपको बताऊंगा। <coughs> चलिए <coughs> अभी देखिए, विकास क्या है? एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। इस बात को याद रखना भाई, जन्म से लेकर जीवन पर्यंत तक चलने वाली प्रक्रिया का नाम ही विकास है और ये बार बार सीटेट की परीक्षा में आ चुका है। विकास को क्रमिक परिवर्तनों की श्रृंखला भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि कल हमने जो चीज सीखा आज उसमें ज्ञान में वृद्धि हो जाती है, कुछ और नई चीजें हम सीख जाते हैं, अर्थात क्रमिक परिवर्तन होते रहता है। ठीक है, देखो भाई, इसके संदर्भ में विकास को लेकर हरलॉक ने क्या बात कही है, पहले हम हरलॉक को जान लेते हैं। तो हरलॉक के कथन, विकास केवल अभिवृद्धि तक ही सीमित नहीं है, अर्थात विकास केवल वृद्धि तक सीमित नहीं है, बल्कि व्यवस्थित तथा समनुगत परिवर्तन है, जिसमें कि प्रौढ़ावस्था के लक्ष्य की ओर परिवर्तनों का प्रगतिशील क्रम निहित रहता है, जिनके परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं। देखो भाई, विकास केवल वृद्धि तक ही सीमित नहीं होता, बल्कि जैसे जैसे विकास होता जाता है वैसे वैसे कोई भी बच्चा जो है नवीन ज्ञान और नए नए योग्यताएं सीखते जाते हैं। कैसे? बच्चा पहले साइकिल सीखा, थोड़ा विकास होता है, कुछ और चीजें सीखता है, वो वो बाइक चलाना सीख जाता है बड़े होकर। उसके बाद में वो ट्रक, मोटर, फोर व्हीलर, दस चक्का वाला गाड़ी, तो बड़ा से बड़ा जो है सीख जाता है, बड़े बड़े वाहनों को सीख जाता है, है ना। उनकी योग्यताएं क्या होती जाती है, नए नए और योग्यताएं जुड़ती जाती है। तो यही क्या है, विकास है। ठीक है, इसको हरलॉक ने कहा। मुनरो ने क्या कहा भाई, उसको भी देखिए। तो विकास परिवर्तनों की वह श्रृंखला है जिसमें बच्चा भ्रूणावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक गुजरता है। देखो, मुनरो ने कहा कि विकास परिवर्तन की श्रृंखला है जिसमें बच्चा जो भ्रूण बनता है ना मां के गर्भ में, तो उस दिन से पूरा प्रौढ़ावस्था तक, पूरे प्रौढ़ उम्र तक की स्थिति से वो गुजरते रहता है, ये मुनरो ने कहा। ठीक है भाई, उसके बाद देखिए कुछ और प्रमुख बिंदु विकास के संबंध में। विकास में निश्चित क्रम होता है। देखो, विकास एक निश्चित क्रम में होता है। पहले शारीरिक होगा, मानसिक होगा, सामाजिक होगा, इस तरीके से एक क्रम होता है भाई विकास का, होता है ना। अब देखो, विकास का स्वरूप आंतरिक और बाह्य दोनों होता है। देखो, विकास का जो स्वरूप है आंतरिक होता है, मतलब कुछ क्या है उसमें हमको पता नहीं चलता। जैसे मस्तिष्क देखो, अब मान लो ये आंतरिक है भाई, मस्तिष्क कैसे में आंतरिक है? बच्चे का दिमाग वृद्धि हो गया क्या? मान लीजिए मैं किसी भी बच्चे को आपके सामने ला के खड़ा कर दूं तो क्या आप बता पाओगे कि बच्चा कितना होशियार है? नहीं बता पाओगे, क्योंकि ये वो आंतरिक है, हम उसको देख के नहीं जान सकते। किसको? ज्ञान को, मस्तिष्क को। लेकिन यहां पर भाषा ज्ञान, ये भी विकास है ना। अब बच्चे की भाषा ज्ञान है, बच्चा जब बोलेगा ना तो हम जान लेंगे हाँ इनमें भाषाई कौशल का विकास हुआ है। इसलिए क्या है, यह आंतरिक और बाह्य दोनों होता है। ठीक है भाई। विकास की एक निश्चित दिशा होती है, सभी पढ़े हैं विकास की दिशा सिद्धांत, सिर से पैर की ओर वाला है ना भाई। तो विकास हम आगे पढ़ेंगे, इसलिए मैं ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा, आगे हम पूरा डिस्कस करेंगे इस पर, ठीक है। तो विकास की एक निश्चित दिशा होती है। विकास का हम सीधा मापन नहीं कर सकते, जैसे मस्तिष्क की मापन करना है, कितना दिमाग है उसकी, कितनी बौद्धिक क्षमता है, सीधा आप नहीं माप सकते। उसके लिए आप उसके साथ कुछ मापन टेस्ट करोगे, है ना भाई, उससे आप उसको माप सकते हो, ठीक है। विकास परिमाणात्मक और गुणात्मक, देखो परिमाण के रूप में अर्थात उसको माप भी सकते हैं, उसके गुणों के आधार पर भी हम उसको देख सकते हैं, जान सकते हैं। तो माप परिमाणात्मक और गुणात्मक दोनों होता है, ठीक है भाई। <coughs> और विकास वृद्धि के बिना भी संभव है। मैंने कहा भले ही किसी भी बच्चे की मोटाई ज्यादा हो या कम हो, हाइट ज्यादा हो या कम हो, उससे मतलब नहीं है, उसका फर्क नहीं पड़ता। यदि उसका बौद्धिक दिमाग है, एक, एक छोटे हाइट का बालक या बालिका भी ज्ञानवान हो सकता है, ठीक है भाई। वृद्धि का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, जबकि विकास का वृद्धि पर पड़ता है। विकास वृद्धि के बिना भी संभव है, ठीक है। चलो अब बात करें, देखो हमने तो देख लिया वृद्धि और विकास होता क्या है। बात करूं मैं विकास के रूप की या विकास के स्वरूप की, तो विकास के कौन-कौन से स्वरूप होते हैं? तो देखो भाई, <coughs> आकार में परिवर्तन, विकास की चार प्रक्रियाएं हैं ना। आकार में जब परिवर्तन हो, हम कह सकते हैं कि इनमें विकास हो रहा है। देखो विकास वृद्धि ही है, विकास में वृद्धि भी समाहित है, बड़ा रूप कह सकते हैं, वृद्धि छोटा रूप है, विकास बड़ा रूप है जिसमें वृद्धि भी समाहित है। अनुपात में परिवर्तन होता है, पुरानी रूपरेखा अर्थात जो पहले उन्होंने सीखी है अब उसके सीखने में भी परिवर्तन, नई विशेषता जुड़ गई, नए गुण की भी उनमें प्राप्ति हो गई, तो ये सब क्या है, विकास की प्रक्रिया का हिस्सा है। ठीक है भाई। <coughs> विकास की सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट। देखो भाई, यहां से आपके प्रश्न बनते हैं। निरंतरता का सिद्धांत, तो विकास कभी न समाप्त होने वाली, निरंतर, देखो विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया। अब निरंतर चलने वाली प्रक्रिया मतलब वो कभी भी समाप्त नहीं होगा, इसलिए निरंतरता का सिद्धांत भी है। ठीक है भाई। विकास की दिशा सिद्धांत, तो दो दिशा, विकास दो दिशाओं में होता है। एक तो मस्तकाधमुखी, जिसमें सिर से पैर की ओर जिसको बोलते हैं, ठीक है, विकास सिर से पैर की ओर होता है <clears throat> जिसे मस्तकाधमुखी बोलते हैं। और दूसरा समीप दूरभिमुख, इसको मध्य से शुरू होकर बाहर की ओर जो होता है ना, इसको बोलते हैं। तो विकास की दो दिशा सिद्धांत है, सिर से पैर की ओर और मध्य से बाहर की ओर। ठीक है भाई। समान प्रतिमान का सिद्धांत, इसको भी देखो, तो प्रत्येक जाति अपने जाति के अनुरूप विकास के प्रतिमान का अनुकरण करता है। जैसे मनुष्य, भाई मनुष्य जाति है एक, है ना भाई। अब जो है मनुष्य क्या है, मनुष्य स्वयं मनुष्य द्वारा ही बनाए गए नियमों का अनुकरण करता है, उन्हीं के बनाए अनु प्रतिमान हैं उनको मानता है, अपनाता है, है ना भाई। यही समान प्रतिमान का सिद्धांत है। <clears throat> उसके बाद देखो, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। सामान्य जैसे पहले जब एक, एक शिशु के रूप में बालक जन्म लेता है ना, फिर थोड़ा बड़ा होता है, उठना सीखता है। देखो सामान्य काम कर रहा है, छोटे छोटे काम कर रहा है, बैठना सीखता है, फिर चलेगा, दौड़ेगा और विशिष्ट होते जाता है, उनके कार्य जो है और विशिष्ट होते जाते हैं। इसीलिए विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है।
अगला देखो, पूर्वानुमान का सिद्धांत। पूर्वानुमान कैसे? विकास किस दिशा में होगा इसका हम पहले से अनुमान लगा सकते हैं, <coughs> हम पहले से पता कर सकते हैं। देखो अक्सर आप देखना ना, जिस घर में माता-पिता की हाइट कम है ना, हम एक अनुमान लगा सकते हैं कि उनका जो बेटा या बेटी है वो भी कम हाइट का हो जाएगा, क्योंकि अनुमान पर आधारित है। विकास को हम पूर्वानुमान कर सकते हैं। ठीक है भाई, तो ये विकास क्या है? अनुमान पर आधारित। ठीक है, ये भी विकास के सिद्धांत है। कुछ और है भाई विकास के सिद्धांत में, व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत। कैसे? प्रत्येक बच्चा किसी न किसी रूप में एक दूसरे से भिन्न होते हैं। देखो भाई, <coughs> आपकी कक्षा में मान लीजिए पंद्रह बच्चे हैं, प्रत्येक बच्चे चाहे वो सीखने की गति में भिन्न हो, चाहे आप कुछ भी कमांड उनको दे रहे हैं वो एक्सेप्ट करने में, उसको, उसको कहना चाहिए स्वीकार करने में जल्दी धीरे हो सकती है, है ना। किसी चीज, किसी बालक में गाने में रुचि है, किसी को खेलने में रुचि है, किसी को पढ़ने में रुचि है, किसी को लिखने में रुचि है। अर्थात प्रत्येक बच्चा एक दूसरे से भिन्न होता है। ठीक है, इसी को व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत कहते हैं। इसका अलग से टॉपिक है भाई, डिस्कस करेंगे हम। ठीक है, वर्तुलाकार बनाम रेखीय प्रगति का सिद्धांत। विकास कभी भी सीधी रेखा में नहीं चलता, याद रखना। वो तेज भी हो सकता है, धीमा। देखो अक्सर आप देखना, दो एक ही डेट ऑफ बर्थ है, जन्म तिथि एक ही दिन पैदा हुए दो बच्चों की देखना, कोई बहुत लंबा हो जाता है, कोई, कोई छोटे हाइट का हो जाता है, किसी के विकास नहीं हो पाता, किसी के विकास ज्यादा हो पाता है, होता है ना। तो क्यों होता है भाई? यही वजह है रेखीय गति का सिद्धांत, वर्तुलाकार बनाम रेखीय गति का सिद्धांत। ठीक है, एकीकरण का सिद्धांत भी देख लो। तो ये क्या है भाई एकीकरण? बच्चे हाथ और पैरों का उपयोग <coughs> एक साथ, देखो एकीकृत करना, सबका एक साथ उपयोग कर पाना। भाई बच्चे धीरे धीरे जब विकसित होता है ना बच्चे, तब वो कर पाते हैं एक साथ। जैसे बच्चा साइकिल चलाना सीख रहा है, हाथ का उपयोग कर रहा है, पैरों का भी उपयोग कर रहा है, आंखों से भी देख रहा है, सब कुछ वो कर रहा है एकीकृत अपने आप को, अर्थात अपने सभी अंगों का जब वो उपयोग करने लगता है तो वही एकीकरण है भाई। ठीक है ना, ओके। चलिए अब आगे बढ़ें।
<coughs> विकास को प्रभावित करने वाले कारक की, तो देखो विकास को प्रभावित करने वाले वंशानुक्रम, वंश, भाई हमारे माता-पिता कैसे हैं उसके आधार पर बच्चा या बच्ची की हाइट, रंग, रूप, ये सभी निर्भर करता है। वातावरण, सही खान पान, सही खेल कूद यदि वातावरण नहीं मिलता तो भी उसका विकास <coughs> रुक जाता है। खान पान भी बहुत जरूरी है। यदि जिस उम्र में बच्चे को बढ़ना चाहिए, उनकी हाइट बढ़नी चाहिए, उनकी मोटाई बढ़नी चाहिए, उस उम्र में मान लो कि बच्चे को कोई बीमारी हो गई है ना, तो भी क्या है, बच्चों की वृद्धि या बच्चों का जो विकास है वो रुक जाता है, वो भी प्रभावित करता है। अंतःस्रावी ग्रंथि भी प्रभावित करेगा, वृद्धि और यौन ये भी क्या है, प्रभावित करता है। ठीक है भाई, इसी में हम देखते हैं क्रियात्मक कौशल। क्रियात्मक कौशल दो प्रकार है, उसको भी देखेंगे। तो क्रियात्मक कौशल क्या है? <coughs> स्कूल पूर्व अवस्था में बच्चों की हड्डियां बहुत मुलायम और लचीला। देखना, जब वो जो शिशु के रूप में जन्म लेता है ना, छोटा सा जो माँ के बगल में सोए रहता है, आप उसको छू के देखना, वो बहुत ही कोमल होता है। हाथ और पैर की जो उंगलियां हैं वो भी मुलायम होती है, लचीला होता है, और हाथों और पैरों का वो समन्वय भी नहीं कर पाते। लेकिन जैसे जैसे बड़े होते हैं वे समन्वय करना सीखते हैं। क्यों? क्योंकि वो उनकी हड्डियां, उनकी जो बॉडी स्ट्रांग होती जाती है। ठीक है भाई, तो यही कौशल है। जैसे जैसे बढ़ता जाता है अपने हाथों पैरों उंगलियों से जो क्रियाएं करते हैं ना, वही कौशल तो क्रियात्मक कौशल है। ठीक है भाई, अब ये दो प्रकार के हैं, स्थूल क्रियात्मक कौशल और सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल। सबसे पहले बात करूं स्थूल क्रियात्मक कौशल, तो देखो स्थूल मतलब बड़ा काम। ठीक है भाई, इस कौशल में बच्चे शारीरिक गतिविधियों के नियंत्रण और समन्वय, देखो भाई सीखते हैं। शारीरिक गतिविधि मतलब ये बड़ा काम है, ठीक है ना, शारीरिक गतिविधि करना, नियंत्रित करना, जैसे चलना सीख रहा है, बड़ा काम है भाई, बच्चा अपने चलना मतलब पैरों पे समन्वय स्थापित करना सीख रहा है, दौड़ना सीख रहा है, हाथों और पैरों दोनों का उपयोग कर रहा है, कूदना, चलना, दौड़ना, कूदना, पैरों से प्रहार करना, ठोकर लगाना, ये स्थूल क्रियात्मक कौशल है। ठीक है, सूक्ष्म मतलब छोटा, छोटी छोटी काम। तो कैसे छोटी छोटी काम भाई? तो इसमें छोटी छोटी मांसपेशियां सक्रिय होती है। इसके अंतर्गत जो हाथ के पैर के जो उंगली है ना, उससे उपयोग करता है। जैसे लिखेगा बच्चा, लिखना सीख रहा है, अपने हाथों की उंगलियों का उपयोग कर रहा है।
बटन बंद करना सीख रहा है अपने कपड़ों का, है ना, तो भी वो क्या है, छोटा काम कर रहा है, सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल। अपने बाल को सेटिंग करना, बाल को कंघी करना, कंघा करना सीख रहा है, वो भी सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल है। ठीक है भाई, तो क्रियात्मक कौशल दो, सूक्ष्म स्थूल। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए विकास की विभिन्न अवस्थाओं के बात करें <coughs> तो देखो विकास चार अवस्था, एक तो है गर्भावस्था जिसे प्रसव पूर्व अवस्था भी कहा जाता है। इस गर्भावस्था में कोई भी शिशु मां के गर्भ में होता है। शैशवावस्था जन्म के उपरांत अर्थात जन्म के तुरंत बाद से यह अवस्था शुरू हो जाती है। और बाल्यावस्था शैशवावस्था के बाद, ये चार अवस्था है, गर्भावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था। अब मैं बात करूं इन्हीं अवस्थाओं को डिटेल। <coughs> सबसे पहले देखो गर्भावस्था, नाम से स्पष्ट है ना भाई, यहां पर गर्भ अर्थात मां के गर्भ में, और कोई भी शिशु मां के गर्भ में कितने दिन तक ठहरता है तो नौ माह या दो सौ अस्सी दिन। ठीक है भाई, याद रखना, यहां से प्रश्न आपका बनता है नौ माह या दो सौ अस्सी दिन। तो गर्भ धारण होने से लेकर नौ माह के समय को गर्भावस्था कहा जाता है, अर्थात गर्भ धारण से लेकर जन्म पूर्व तक की अवस्था गर्भावस्था कहलाता है। बस छोटी सी है, इसमें कोई विशेषता नहीं है इनकी। दूसरा आता है शैशवावस्था। अब जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था <coughs> शैशवावस्था है भाई। जीरो से या जीरो से दो वर्ष भी बोल सकते हो, जन्म से दो वर्ष। देखो, एक दो वर्ष का बालक क्या स्वयं अपना कार्य कर पाएगा? नहीं, क्योंकि छोटा सा बालक तो मां के साथ ही सोए रहता है बगल में, है ना, वो दिन भर सोए रहेगा। तो यह पूर्णतः माता पिता पर निर्भर रहता है। याद रखना, शैशवावस्था की पहली विशेषता है, जब शैशवावस्था मतलब बहुत ही छोटा बच्चा, शिशु, तो पूर्णतः माता पिता पर निर्भर पहली विशेषता। दूसरी, व्यवहार मूल प्रवृत्ति पर आधारित। देखो भाई, मूल प्रवृत्ति पर आधारित होता है इनका व्यवहार, अर्थात बच्चा जो व्यवहार है उनकी प्रवृत्ति ही होती है और उसी प्रवृत्ति को वो व्यवहार के रूप में परिणित करता है। कैसे करता है भाई? बच्चे के पास कुछ खिलौना दे रहे हो, अब वो खिलौनों को क्या करता है, मुंह में ले रहा है। अब उसके मूल प्रवृत्ति ही है कि खिलौना कुछ भी वस्तुओं को वो चूसने लगता है, हाथ में जैसे उसको पकड़ाए वो सीधा मुंह में ले लेता है, है ना, उसकी मूल प्रवृत्ति है।
इसमें जिज्ञासा अधिक होती है। अक्सर देखना भाई, किसी चीज को बच्चा देखेगा ना, उसको छूने की कोशिश करता, वो नहीं जानता कि ये आग है, वो नहीं जानता कि ये पानी है, वो नहीं जानता कि मैं इसको जल सकता हूं इसको छूने से, फिर भी उनमें जिज्ञासा है, वे छूने की कोशिश करता है। तो शैशवावस्था की ये भी विशेषता है भाई, जिज्ञासा अधिक होती है। <coughs> आत्म प्रेम की भावना मतलब वह स्वयं से प्रेम करता है। देखना, एक छोटे से बच्चा कुछ खाने के लिए पकड़ाया हो ना उसको, आप उसको छीन के देखना, बच्चा रोने लगेगा, क्योंकि उसको मोह है, अपने खुद की चीजों से मोह है उसको। ठीक है भाई। और इस उम्र को खिलौने की आयु कहा जाता है, क्योंकि इस उम्र में बच्चा को, ठीक है, खिलौना दे के बहलाया जाता है, है ना, बहलाने के लिए खिलौना दिया जाता है तो बच्चा मगन हो जाता है, इसलिए इसको खिलौने की आयु भी कहा गया है। ठीक है भाई, चलो शैशवावस्था देखे, कुछ और है। शैशवावस्था में बच्चा अनुकरण द्वारा सीखता है। अनुकरण करना, बच्चा चुपचाप सोया हुआ है, है ना, अपने छोटे से बेड पर सोया हुआ है बच्चा। अब वो देख रहा है ना माता पिता कैसे बात कर रहे हैं, दादा दादी कैसे बात कर रहे हैं, भैया कैसे बात कर रहा है, वो अनुकरण कर रहा है। इसलिए बच्चा जब दो तीन साल का होगा ना तो वो सीखना शुरू हो जाता है, मम्मा पप्पा, छोटे छोटे जो वर्ड हैं, क्योंकि वो अनुकरण कर रहा है, वो देख रहा है कैसे बात कर रहे हैं, वो उस परिवेश में है, तो ये अनुकरण द्वारा सीखता है। यह अतार्किक चिंतन की अवस्था है। देखो तर्क वितर्क, भाई एक दो वर्ष का बालक क्या सोच पाएगा, क्या समझ, अगर वो सोच पाता तो वो जिज्ञासा आंख के प्रति नहीं होती। वो सोच पाता कि आंख से मैं जल सकता हूं, तो क्यों छूता भाई वो आंख को, तो उनमें जिज्ञासा होती है, लेकिन वो अतार्किक चिंतन की अवस्था है, वो तर्कपूर्ण चिंतन नहीं कर सकता। तो ये तो रहा शैशवावस्था की विशेषता है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अब देखो बाल्यावस्था की विशेषता। तो मैं आपको बता दूं, बाल्यावस्था की जो उम्र है दो वर्ष से बारह वर्ष की अवस्था, और बाल्यावस्था को दो स्टेजेस में बांटा गया है। ठीक है, फिर से दो अवस्था में है बाल्यावस्था। पहले मैं बात कर लूं बाल्यावस्था की विशेषताओं की, तो इसको तार्किक चिंतन की अवस्था बोलते हैं, क्योंकि इसमें एक दो से बारह वर्ष की अवस्था के बीच का जो बच्चा है तर्कपूर्ण चिंतन करना शुरू कर देता है। ठीक है, तार्किक चिंतन की अवस्था। आरंभिक स्कूल की अवस्था, भाई बच्चा छह वर्ष का हुआ स्कूल जाना शुरू हो जाता है, तो ये आरंभिक स्कूल की अवस्था है। गंदी अवस्था, भाई अब बच्चा देखो मां के बगल में सोया हुआ बच्चा अब कुछ बड़ा हो गया, अपने दोस्तों के साथ खेलना शुरू कर दिया। अब वो खेल रहा है, गंदी गंदी जगहों में भी जाता है, चाहे कीचड़ हो, धूल हो, मिट्टी हो, इसलिए इसको गंदी अवस्था भी कहा। और इस उम्र में बच्चा जब दोस्ती का असर होता है ना, तो गंदी गंदी गालियां भी सीखने लगता है, इसलिए इसको गंदी अवस्था कहा जाए। इस फुर्ती की अवस्था, बहुत ज्यादा चंचल होते हैं इस उम्र में बालक, तुरंत गिरा, तुरंत रोया, तुरंत उठा, तुरंत हंसने लगता है। इस फुर्ती, चंचल, एनर्जेटिक रहते हैं। ठीक है भाई। खेलों की अवस्था, मैंने कहा इस उम्र में बच्चा खेल कूद में रुचि ले, लेते हैं, अपने हम उम्र साथियों के साथ गली मोहल्ले, अड़ोस पड़ोस, बगल घर में, अड़ोसी घर, पड़ोसी घर, जिसके पाए उसके घर में जा जाके खेलने लगता है, इसलिए खेलों की अवस्था है। <coughs> इसमें संग्रहण की प्रवृत्ति होती है भाई। देखो बहुत कुछ चीजें संग्रहित करता है इस उम्र में। कैसे भाई? बच्चे भाषा को तो सीख रहा है, संग्रहण कर रहा है ना भाषा का, भाषा ही नहीं परिवेश में संस्कारों का भी संग्रहण करता है, प्रतिमानों का भी संग्रहण करना सीखता है। टोली या समूह, देखो इस उम्र में बच्चा समूह में रहता है, अपने हम उम्र साथियों के साथ रहता है, टोली या समूह की अवस्था कहा गया है। और जीवन का अनोखा काल बाल्यकाल को कहा गया है। सबसे बेस्ट यदि किसी मानव जीवन की अवस्था है साथियों तो वो बाल्यकाल या बाल्यावस्था होती है, क्योंकि दो वर्ष से बारह वर्ष की जो उम्र है, न तो उसको अपने भविष्य की चिंता, न तो उसको काम बोता की चिंता, न उसको काम करने की चिंता, वो सिर्फ अपने दोस्तों के साथ। लेकिन जैसे ही वो बारह वर्ष के बाद में किशोरावस्था में प्रवेश करेगा तो उसको चिंता होने लगती है, मैं आगे क्या पढ़ाई करूं कि मुझे नौकरी मिले या मैं क्या करूं, कैसे करूं। हर प्रकार के जो स्ट्रेस एक युवावस्था में आने लगती है। ठीक है भाई, तो सबसे बेस्ट काल बाल्यकाल है, जीवन का अनोखा काल के भी नाम से जाना जाता है। अब देखो इस बाल्यावस्था को दो भागों में बांटा गया है। क्या क्या? एक तो है प्रारंभिक या पूर्व बाल्यावस्था पहला, दूसरा है उत्तर या परवर्ती बाल्यावस्था। तो पूर्व बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था दो है भाई। अब पूर्व बाल्यावस्था मैंने अभी कहा बाल्यावस्था की उम्र सीमा दो से बारह वर्ष, तो पूर्व बाल्यावस्था दो से छह और उत्तर बाल्यावस्था छह से बारह। ठीक है भाई, तो ये याद रखेंगे। अब इनकी कुछ विशेषता मैं बता देता हूं।
पूर्व बाल्यावस्था जिसकी उम्र सीमा दो वर्ष से छह वर्ष है भाई। तो दो वर्ष से छह वर्ष में क्या करेगा बच्चा? चलना सीखता है, दौड़ना सीखता है, बोलना सीखता है, है ना। मलमूत्र का त्याग करना, देखो भाई, भाई अब स्वयं से बच्चा इस उम्र में अब सीखने लगेगा ना। दो से छह वर्ष की उम्र में स्वयं बच्चा क्या है, मलमूत्र त्याग करना सीखता है, है ना भाई। जब एक से दो वर्ष छोटा शिशु रहता है तो माँ उसको जो है मलमूत्र त्याग करवाती है, उसको जबरन बोलती है, उसको पेट को ठोकती है। क्यों? बच्चा मलमूत्र त्याग करे। लेकिन प्रारंभिक बाल्यावस्था में जब आता है वो स्वयं से करने लगता है, ठीक है। वो बता देता है कि मेरे को लग रहा है दो नंबर जाना है, ठीक है भाई। उसके बाद देखो, सही गलत में विभेद कर सकता है। भाई दो से छह वर्ष का बच्चा है, वो क्या सही है क्या गलत हर चीज तो नहीं जानेगा, मैं मान रहा हूं, लेकिन स्टार्टिंग एज है ये, सही और गलत के बीच का फर्क वो शुरू कर देता है, ठीक है। अब आते हैं उत्तर बाल्यावस्था। अब उत्तर बाल्यावस्था की उम्र सीमा कितनी है भाई? छह वर्ष से बारह वर्ष, ठीक है। अब इस छह वर्ष से बारह वर्ष में <coughs> इनकी विशेषता पर प्रकाश डालते हैं। देखिए, यह आरंभिक स्कूल की अवस्था है। आप जानते हैं छह वर्ष का बच्चा स्कूल जाना शुरू करता है, यह आरंभिक स्कूल की अवस्था है। अब खेलों से देखो भाई, अब छह वर्ष का बच्चा है ना, विद्यालय जाना शुरू कर दिया, अपने दोस्तों के साथ खेलता कूदता है, तो इसका क्या है, शारीरिक विकास होता है। हम उम्र के साथ मिलना जुलना सीखता है इस उम्र में, क्योंकि भाई पूरे आप जिस गांव में जिस मोहल्ले में हो उस मोहल्ले के सभी बच्चे एक ही विद्यालय में जाके पढ़ते हैं, मतलब हम उम्र साथी हैं, उसी के एज के साथी हैं, उसी के साथ खेलना कूदना सीखता है। स्त्रियोचित पुरुषो पुरुषोचित भूमिकाएं, देखो इस उम्र में जानने लगते हैं कि मैं लड़की हूं, मुझे फ्रॉक पहननी चाहिए, मुझे टू पीस जो भी आता है, है ना, पहनने का। लड़के हैं तो वो जान लेता है कि मुझे पैंट शर्ट पहनना है। तो स्त्री और पुरुष की जो वेशभूषाएं हैं, रहन सहन है, तौर तरीके हैं, वो भी सीखने लगते हैं। पढ़ना लिखना भी सीखता है क्योंकि स्कूल जाने की अवस्था है। नैतिक मूल्य का भी ज्ञान होता है और सामाजिक समूह का भी विकास होता है। सबसे जरूरी बात, द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र का विकास होता है उत्तर बाल्यावस्था में। कैसे भाई? इस उम्र में बच्चा वजन को जानने लगता है, संख्या को जानने लगता है, ठीक है भाई। इसलिए तो द्रव्यमान संख्या क्षेत्र का विकास। और ये जो प्रश्न है ना, ये जो पॉइंट है ना आपका CTET की परीक्षा में आ चुका है, <coughs> ठीक है।
चलो भाई, अब बात करें चौथा, किशोरावस्था। किशोरावस्था की जो उम्र है ना, 12 या 13 से 18। देखो कहीं कहीं 12 भी लिखा रहता है और कहीं कहीं 13 भी। चूंकि ऑथेंटिक में बात करूं ना यहां पर तो कोई ऑथेंटिक तो नहीं अभी ज्ञात होता, लेकिन हम किशोरावस्था को 13 से 18 कहें तो मेरे ख्याल से ज्यादा उचित होगा, क्योंकि टीन एज बोलते हैं इसको, और टीन मतलब 13, 14, 15 है ना भाई, तो ये टीन एज है, इसलिए 13 से उम्र होना चाहिए, लेकिन 12 और 13 से 18 के बीच आप इसको मान सकते हो। ठीक है भाई। अब किशोरावस्था को लेकर अनेक मनोवैज्ञानिकों ने विशेषताएं दी है, परिभाषा दी है, और ये प्रश्न आता है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहां से एक प्रश्न बनता ही है आपके एग्जाम में। तो देखो, किशोरावस्था को लेकर किल पैट्रिक ने क्या कहा है? जीवन का सबसे कठिन काल है किशोरावस्था। किसने कहा? किल पैट्रिक। नया जन्म का काल है, स्टेनले हॉल ने कहा। दबाव, तूफान, संघर्ष और तनाव की अवस्था है, स्टेनले हॉल ने कहा। किशोरावस्था अपराध प्रवृत्ति का नाजुक समय है, इस उम्र में बच्चा झगड़ालू होता है, जोशीले होते हैं, इसको वेलेंटाइन ने कहा। किशोरावस्था शैशवावस्था का पुनरावर्तन है, जॉन्स ने कहा। किशोरावस्था महाआदर्शों वास्तविकताओं के अनुकूलन का समय है, जीन पियाजे ने कहा। ठीक है भाई, ये कुछ महत्वपूर्ण है मनोवैज्ञानिक जिनके कथन थे। इसके अलावा इसकी विशेषताओं की मैं बात करूं तो इसमें विषमलिंगी आकर्षण होता है। देखो विषमलिंगी भाई दो लिंग होते हैं, दो जेंडर होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग, मेल और फीमेल। ठीक है भाई, तो पुरुष जो है अर्थात, अ, कोई भी पुरुष है, मेल है, वो फीमेल को देखता है, अट्रैक्ट होने लगता है। फीमेल जो है मेल को देखती है, वो अट्रैक्ट होने लगती है। ठीक है, अर्थात आकर्षण के गुण इसी किशोरावस्था से शुरू हो जाता है। वीर पूजा की भावना, वीरता भरी रहती है, खून खौलने लगता है, जोश उभर कर पानी की तरह छलकने लगता है। ठीक है भाई, वीर पूजा की भावना होती है। अमूर्त चिंतन की अवस्था है। अमूर्त अर्थात जो ठोस के रूप में नहीं है हमारे साथ, कल्पना, तो कल्पना से भी ये चिंतन कर सकता है। ठीक है भाई, तो ये तो रहा किशोरावस्था। <clears throat> अब हम बात करें वंशानुक्रम और वातावरण की, तो देखो भाई, वंशानुक्रम और वातावरण, तो प्रकृति बच्चों के वंशानुक्रम कारणों को संदर्भित करता है। देखो, वंशानुक्रम अर्थात प्रकृति, ठीक है भाई, और प्रकृति अर्थात व्यक्तित्व लक्षणों के निर्माण में भी मदद करता है। देखो, व्यक्ति बच्चों के वंशानुक्रम कारणों या जिन को संदर्भित करता है प्रकृति, और इसी में आता है आपका अनुवांशिकता, ठीक है भाई। तो इसको तो खैर यहां से आपके क्वेश्चन बने नहीं हैं, ठीक है भाई, जहां से बनता है सीटेट की हम बात कर रहे हैं। तो रॉस महोदय ने चार प्रकार की अवस्था बताया है, हरलॉक ने ग्यारह प्रकार की बाल विकास की अवस्था बताया है, उसको भी आप याद रखें। <coughs> वृद्धि और विकास में अंतर हम नहीं करेंगे बात, क्योंकि हमने डिटेल्ड कर दिया है वहां पर, ठीक है भाई। अब हम बात करें यहां पर सोशलाइजेशन की, समाजीकरण की, कि आखिर ये समाजीकरण होता क्या है। तो देखो, समाजीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे मानव समाज के द्वारा सीखता है और सीखने की प्रक्रिया जीवन भर चलता है। देखो, समाजीकरण की प्रक्रिया में कोई भी मानव समाज में सीखता है, अर्थात जब बालक अपने बहुत सारे मित्रों या जब कोई व्यक्ति अपने समाज के बहुत सारे लोगों के बीच रहकर रहन सहन के साथ में वहां सीखता है तो वही समाजीकरण कहलाता है। <coughs> और समाजीकरण की जो इकाइयां हैं ना, एक तो है परिवार, विद्यालय, अध्यापक और खेल का मैदान, ये सभी समाजीकरण की इकाइयां हैं। समाजीकरण के इकाइयों के प्रकार की मैं बात करूं तो ये यहां पर समाजीकरण की एजेंसी है। दो तरह की एजेंसी काम करती है भाई, एक है आपका सक्रिय और एक है निष्क्रिय एजेंसी। सक्रिय एजेंसी क्या है? इसमें बच्चे पर सीधा प्रभाव पड़ता है, जैसे परिवार, भाई परिवार से सीधा उसको प्रभाव पड़ रहा है, चाहे वह संस्कार सीखे, भाषा सीखे, दोस्ती से भी वही चीज होता है, आस पड़ोस से, रिश्तेदारों से, ये सक्रिय एजेंसी है। निष्क्रिय एजेंसी जैसे पुलिस स्टेशन, वहां से डायरेक्ट वो नहीं सीखा भाई, परिवार से वो सीखा, समाज से वो सीखा, और पुलिस स्टेशन वो सक्रिय एजेंसी ना हो के निष्क्रिय एजेंसी क्यों है, इसको भी आप देखो भाई, क्यों है पुलिस स्टेशन निष्क्रिय एजेंसी? भाई उसने गलती कर दी, अब वो सुधार होगा पुलिस स्टेशन में, मार के हो, पीट के हो, जो भी तरीके हो, व्हाटएवर, ठीक है। तो ये क्या है? निष्क्रिय एजेंसी है। सार्वजनिक पुस्तकालय, पुस्तक पढ़ के वो सीखता है, <coughs> ठीक है ना।
समाजीकरण की प्रक्रिया, अब देखो भाई समाजीकरण <coughs> क्या क्या प्रक्रिया है, तो पालन पोषण, सहयोग, अनुकरण, पुरस्कार और दंड, ये सभी क्या है, समाजीकरण की प्रक्रिया है। ठीक है, अब हम बात करें बुद्धि की कि आखिर बुद्धि होता क्या है। बुद्धि के संबंध में कुछ बिंदु है अत्यंत महत्वपूर्ण है, आपके परीक्षा में आ चुके हैं भाई, आपको विशेष ध्यान देना होगा। बुद्धि बहुत आयामी है, बहुत सारे इसके आयाम होते हैं। समस्या समाधान में मददगार है भाई, कोई भी समस्या है आप तर्क करोगे, और तर्क कहाँ से, बुद्धि से। ठीक है, कठिन योग्यताओं का एक सेट होता है। यह मानसिक क्षमता भी है। देखो मानसिक कार्य करते हो इसलिए मानसिक क्षमता है। <coughs> बुद्धि परिवर्तनशील है भाई, बदलती रहती है। बुद्धि अनुकूलन पर मदद, भाई आपको अनुकूलन स्थापित करना है, मान लीजिए आपको ठंडी प्रदेश में रहना है तो बुद्धि ही आपको वहां के लिए अनुकूलित करेगा। ठीक है, बुद्धि के प्रकार की मैं बात करूं तो थॉर्नडाइक के अनुसार बुद्धि के तीन प्रकार होते हैं। किसके अनुसार? थॉर्नडाइक के अनुसार। क्या क्या है? मूर्त बुद्धि, अमूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि। ठीक है भाई, अब बात करूं मैं इन तीनों प्रकारों की, तो मूर्त बुद्धि, तो मूर्त बुद्धि अर्थात ठोस रूप में, जो ठोस रूप में हमारे सामने हो उसको देखकर यदि हम कार्य करें तो वो मूर्त बुद्धि है। जैसे कोई भी मैकेनिक है, सामने से देखकर सीख रहा है, कारीगर है, तो ये सभी मूर्त बुद्धि में आएगा। अमूर्त बुद्धि जो ठोस रूप में नहीं है <coughs> उससे सीखते हैं। जैसे अमूर्त बुद्धि जिसमें ज्यादा है तो किसमें, कवि, भाई वो इमेजिन करके कभी कविता की रचना कर रहा है, डॉक्टर हो, चित्रकार हो, तो ये अमूर्त बुद्धि में आता है। सामाजिक बुद्धि में कौन आएगा? जो समाज सेवी होते हैं, अध्यापक, व्यवसायी, ये सब सामाजिक बुद्धि के अंदर आते हैं। ठीक है भाई, अब बात करूं मैं बुद्धि लब्धि की, तो इंटेलिजेंस, बुद्धि लब्धि क्या है? देखो भाई, बुद्धि मापने के लिए सबसे पहले जरूरी चीज याद रख लो, बुद्धि मापने के लिए पहला जो परीक्षण है विने तथा साइमन ने 1905 में किया था। इसके बाद में इसमें संशोधन किया टर्मन ने, और कहा स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में 1916 में किया। ठीक है भाई, बुद्धि लब्धि क्लियर है। अब बात करें बुद्धि लब्धि और उनके बौद्धिक स्तर की, यहां से प्रश्न बनता है भाई, देख लो, जीरो से पच्चीस जिनकी बुद्धि लब्धि है वो जड़ बुद्धि बालक होता है, ऐसे बालक दूसरे पर आश्रित। पच्चीस से पचास तक हीन बुद्धि बालक, पचास से सत्तर तक मूर्ख बुद्धि बालक, सत्तर से नब्बे मंद बुद्धि बालक, नब्बे से एक सौ दस सामान्य बुद्धि बालक, एक सौ दस से एक सौ पच्चीस श्रेष्ठ बुद्धि बालक और एक सौ पच्चीस से एक सौ चालीस प्रखर बुद्धि बालक और एक सौ चालीस से ऊपर को प्रतिभाशाली बालक कहा जाता है। ठीक है, ज्यादातर प्रश्न बना है भाई मंद बुद्धि बालक जिनकी बुद्धि लब्धि सत्तर से नब्बे होती है और प्रतिभाशाली बालक जिनकी बुद्धि लब्धि एक सौ चालीस से अधिक होती है। और बुद्धि लब्धि आपको ज्ञात करना है तो इसके लिए एक फॉर्मूला भी है जो आपको दिख रहा होगा। तो बुद्धि लब्धि बराबर मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुणा सौ। ठीक है, इससे आप मान निकाल सकते हो। मानसिक आयु दिया होगा, वास्तविक आयु दिया होगा तो आप बुद्धि लब्धि निकाल सकते हो। ठीक है, <coughs> बार बार क्या पूछा गया है भाई बुद्धि लब्धि से, तो मंद बुद्धि बालक, प्रतिभाशाली बालक और सामान्य बुद्धि बालक लगातार पूछे गए प्रश्न हैं। अब बुद्धि की माप, बुद्धि की मापन हम कैसे करें, बहुत सारे मापन हैं। तो बुद्धि की माप को ही बुद्धि परीक्षण कहा जाता है और इसके कई परीक्षण हैं, जैसे बीने साइमन परीक्षण, वेस्लर का बुद्धि परीक्षण, कैटेल का बुद्धि परीक्षण, रिवेंस प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस का बुद्धि परीक्षण। ये सब बुद्धि परीक्षण की मापन विधि है। ठीक है, <coughs> अब देखो बुद्धि का सिद्धांत, बुद्धि का सिद्धांत यहां से आपका प्रश्न बनता है। तो बुद्धि के सिद्धांत अनेक हैं, एक कारक सिद्धांत, द्विकारक सिद्धांत, बहुकारक सिद्धांत और प्रतिदर्श नमूना सिद्धांत। बात करूं सबसे पहले मैं एक कारक सिद्धांत की मित्रों, तो इस सिद्धांत के प्रतिपादक विने थे। ठीक है भाई, एक कारक सिद्धांत के प्रतिपादक विने हैं और इन्होंने बताया कि सभी व्यक्तियों में एक ही प्रकार की बुद्धि होती है जो सभी कार्यों में उपयोग होती है। ठीक है, एक कारक सिद्धांत दिया विने ने। अब द्विकारक की मैं बात करूं तो द्विकारक सिद्धांत स्पीयरमैन ने दिया है। इन्होंने बताया कि बुद्धि दो तत्वों से मिलकर बना है, एक तो सामान्य बुद्धि और दूसरा है मतलब सामान्य तत्व और विशेष तत्व। ठीक है, अब देखो जी और एस, सामान्य क्या है, हर व्यक्ति की बुद्धि जन्मजात होती है और प्रत्येक में यह अलग-अलग होती है, ये सामान्य तत्व दिया। विशिष्ट तत्व में उसने कहा कि बुद्धि दूसरों से अर्जित करने वाली होती है, ये द्विकारक सिद्धांत में स्पीयरमैन ने कहा। उसके बाद देखो <coughs> समूह कारक सिद्धांत, तो थर्स्टन ने समूह कारक सिद्धांत दिया है।
देखो भाई, थर्स्टन ने समूह कारक का सिद्धांत दिया और क्या कहा थर्स्टन ने कि बुद्धि कई प्रकार की योग्यताओं का मिश्रण है। इन्होंने इन्हीं मिश्रणों को सात मानसिक योग्यताओं का मिश्रण कहा है। किसने? थर्स्टन ने। किसमें? समूह कारक के सिद्धांत में। अब क्या क्या ये सात प्रकार की योग्यताएं हैं वो भी आप देखिए। संख्या योग्यता, नंबर जिसमें संख्यात्मक योग्यता ज्यादा हो, मौखिक जिसमें भाषाई योग्यता ज्यादा हो, दूरी या अनुमान योग्यता जिसमें ज्यादा हो, अनुमान लगाने का, रटंत स्मृति जिसमें मेमोरी स्टोरेज अर्थात रटने की प्रवृत्ति, याददाश्त ज्यादा हो, तर्क करने की योग्यता, भाषा प्रवाह योग्यता और प्रत्यक्षीकरण योग्यता। ये जो सात दिया हुआ है आपके थर्स्टन ने, और इंसान इन्हीं सात प्रकार की बुद्धि इंसानों में पाई जाती है। ठीक है भाई, ये कहा समूह कारक सिद्धांत में। क्लियर है। अब कुछ और सिद्धांत देने वाले क्या-क्या सिद्धांत दिया उसको देखो भाई। तो गिलफोर्ड का बुद्धि का सिद्धांत, तो इसके प्रतिपादक गिलफोर्ड है। इन्होंने कहा कि देखो भाई, बुद्धि में बौद्धिक कारक को तीन श्रेणी में इन्होंने बांटा, ठीक है, इसीलिए इसको त्रिविमीय बौद्धिक मॉडल भी इसको कहा जाता है या त्रिआयामी सिद्धांत भी कहा जाता है। क्या क्या बांटा? विषय वस्तु, संक्रिया और उत्पाद, ये तीन श्रेणी में इसको बांटा गया है। ठीक है। <coughs> हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत की मैं बात करूं तो हावर्ड गार्डनर इन्होंने जो बहुबुद्धि सिद्धांत दिया इसे बहुकारकी सिद्धांत भी कहा जाता है। इन्होंने सात प्रकार के बुद्धि का वर्णन किया है और आठवां प्रकार उन्नीस सौ अंठानवे में दिया और 2000 में नौवां प्रकार जोड़ा। अर्थात वर्तमान में हावर्ड गार्डनर के अनुसार बुद्धि के नौ प्रकार बताए गए हैं। क्या क्या है भाई? सबसे पहले आता है भाषाई बुद्धि। या इस वाले टॉपिक से क्वेश्चन आता है ना, इस सिद्धांत से याद रखना। भाषाई बुद्धि जिसमें भाषाई ज्ञान ज्यादा हो, अर्थात जो भाषा में जिसकी पकड़ है या तो वकील बनेगा या पत्रकार बनता है, जिसमें भाषाई बुद्धि अधिक हो। और जिसमें तार्किक या गणितीय बुद्धि अधिक हो वे अकाउंटेंट, बैंक, वैज्ञानिक, बैंकर वगैरह बनते हैं। ठीक है, जिसमें स्थानिक बुद्धि अधिक होती है तो इसमें मानसिक छवि बनना स्थानिक बुद्धि है। तो जिसमें इसका विकास अधिक होगा वो मूर्तिकार, चित्रकार, आर्किटेक्ट वगैरह बनते हैं। ठीक है ना।
अब देखो भाई, इसमें शारीरिक गतिक बुद्धि, तो जिसमें शारीरिक गतियां ज्यादा होती है, वो अभिनेता, अभिनेत्री, एथलीट, डांसर, अर्थात शरीर को ज्यादा जो लचीले तरीके से उपयोग कर पाते हैं, है ना। और जिसमें संगीतात्मक रुचि अधिक हो वो सिंगर, एंटरटेनर बनते हैं। और अंतर्व्यक्तिक, देखो समझने वाली ये दो चीजें हैं, अंतर्वैयक्तिक और अंतःवैयक्तिक, ये दो चीजें। सबसे पहले समझो अंतर, तो अंतर मतलब इसमें दूसरों के साथ कैसे बातचीत करना है ये पता, ये पता चलता है अंतर्वैयक्तिक में, ठीक है। ऐसे लोग नेता बनते हैं, अर्थात दूसरों से कैसे बातचीत करके उनको अट्रैक्ट करना है, सामाजिक कार्यकर्ता, अंतर्वैयक्तिक। और अंतः, अंतः मतलब स्वयं से, स्वयं से मतलब इसमें खुद से बातचीत करेंगे। अब जब खुद से बात करोगे तो क्या बनोगे भाई, आध्यात्मिक गुरु बन जाओगे, ठीक है। अगला अस्तित्ववादी, तो जिसमें अस्तित्ववादी बुद्धि होती है ना, वे हमेशा जानने के लिए आतुर रहते हैं कि इस ब्रह्मांड की रचना कैसे हुई, किसने की, हम धरती पर क्यों आए, भगवान कौन है। तो ऐसे लोग साधु संत या फिलोसोफर बन जाते हैं। अब प्रकृतिवादी बुद्धि जिसमें हो वो किसान बन जाते हैं, प्रकृति की ओर रुचि लेने लगते हैं, ठीक है। तो ये हावर्ड गार्डनर का हो गया। इंपॉर्टेंट चीजों पर मैं डिस्कस कर रहा हूं ना। देखो भाई ये भी जरूरी नहीं है। अब आते हैं जीन पियाजे का सिद्धांत। जीन पियाजे ने क्या सिद्धांत दिया है, इस पर आ जाओ। तो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जीन पियाजे ने दिया है। और जीन पियाजे कहाँ के निवासी थे भाई? स्विट्जरलैंड के निवासी थे और एक मनोवैज्ञानिक थे। उन्होंने बालक को अच्छे से अध्ययन किया और अध्ययन करने के बाद उसने कहा कि बच्चे सक्रिय ज्ञान के निर्माता और नन्हे वैज्ञानिक है जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। इंपॉर्टेंट है भाई, ये क्वेश्चन आ चुका है, ये सिद्धांत या इनके जो कथन है ना वो आ चुका है। अब जीन पियाजे की अवधारणा को पहले समझो। तो क्या है भाई संज्ञानात्मक विकास की अवधारणा? पहले देखो अनुकूलन क्या होता है, जिसको एडाप्टेशन बोलते हैं। जब हम स्वयं को वातावरण के हिसाब से ढाल लेते हैं तो वही अनुकूलन है।
मान लीजिए मैं ठंडा इलाका में गया, वहां मैं स्वयं को यदि ढाल लिया तो मैं अनुकूलित हो गया, यही अनुकूलन है भाई। अर्थात ढलने या ढालने की प्रक्रिया ही अनुकूलन है। ठीक है, अनुकूलन भी दो तरीके से होगा, एक तो आत्मसातकरण और एक समायोजन। आत्मसातकरण पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना आत्मसातकरण। जैसे मुझे साइकिल चलाना आता है, मैं बड़ा हो गया, अब मुझे बाइक चलाना सीखना है। पूर्व ज्ञान साइकिल चलाना, वर्तमान बाइक चलाना। अर्थात मैं जो साइकिल चलाया हूं ना, मैं जान रहा हूं कि हैंडल को पकड़ते हैं, तो आज मेरे को बैलेंस बनाना आता है, क्योंकि मैंने साइकिल बनाते हुए सीख लिया, आज साइकिल चलाते हुए मैंने सीखा था, तो वो नए ज्ञान में हेल्प कर रहा है, है ना। तो यही क्या है भाई, आत्मसातकरण। अर्थात पूर्व ज्ञान नए ज्ञान के साथ जब हम जोड़ रहे हैं, क्लियर है। अब समायोजन को देखो तो पूर्व ज्ञान में परिवर्तन करके वातावरण के साथ जब हम तालमेल बैठाते हैं, वही आत्मसातकरण। क्लियर है। उसके बाद देखो संतुलन या साम्य धारण। तो आत्मसातकरण और समायोजन की प्रक्रियाओं के बीच हम जब, जब समायोजन स्थापित करते हैं ना, संतुलन स्थापित करते हैं, तो वही साम्य धारण या संतुलन कहलाता है। अब देखो पियाजे की अवधारणा। पियाजे ने चार अवधारणा दिया है। पहला है संवेदी पूर्व, देखो संवेदी पूर्व, मूर्त और औपचारिक। ठीक है भाई, ये चार, zero two two seven seven eleven eleven above. <coughs> संवेदी क्रियात्मक अवस्था पहली अवस्था, जो सेंसो, सेंसरी मोटर की अवस्था भी कहा जाता है। तो यह उम्र सीमा देखो भाई, जन्म से दो वर्ष की अवस्था है। इसमें ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से बच्चा सीखता है। ज्ञानेंद्रिय मतलब पांच प्रकार की हमारी ज्ञानेंद्रिय है भाई, और इसी से देखो भाई, ये केवल दो वर्ष का छोटा सा शिशु है, वो सिर्फ चीजों को देख पाएगा। बार बार वो खिलौनों को दोगे, चखने की कोशिश, मुंह में लेने की कोशिश करता है, वो देखकर, सूंघ कर, चाट कर, है ना, ये अनुभव करने लगता है, सीखने लगता है। यही ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से सीखना है। ठीक है, वस्तु स्थायित्व का गुण आता है और संवेदी अंगों से ही ये चीजों को देखते हैं, उस पर क्रिया नहीं कर सकता। ये संवेदी क्रियात्मक अवस्था है। विशेषता है भाई, ये याद रखना, क्वेश्चन ऐसे ही आता है, इसलिए मैंने बिंदु वार डाला है।
उसके बाद पूर्व क्रियात्मक, देखो भाई प्री ऑपरेशनल स्टेज, देखो प्री ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है भाई, ये दो से सात वर्ष की अवस्था है। इसमें प्रतीकात्मक विचार उत्पन्न होते हैं। <coughs> यह क्रिया करने की पहले की अवस्था, इसलिए नाम ही है भाई पूर्व संक्रियात्मक, क्रिया करने के पहले की अवस्था। इसमें चीजों को तो देख सकता है लेकिन क्रिया नहीं कर सकता। तीसरा आता है भाई मूर्त संक्रियात्मक। देखो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था मतलब क्या है, तो मूर्त ठोस रूप में जब सामने हो ना, उसी पर यह क्रिया कर सकता है, मूर्त रूप में। ये सात से ग्यारह वर्ष की है उम्र। मूर्त तर्क और चिंतन, अर्थात मान लो बच्चों को मैंने कहा हाथी के बारे में बताओ, यदि हाथी उसके सामने आएगा तभी वो बच्चा बता पाएगा हाथी के बारे में। इसीलिए तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है भाई, मूर्त चिंतन, चिंतन ही कर सकता है। इस अवस्था में बच्चे संरक्षण, वर्गीकरण, क्रमिकता का जो भी गुण है सीखने लगता है। ठीक है, अब फोर्थ पॉइंट आता है, चौथी पॉइंट है या चौथा प्रकार है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज जिसको बोलते हैं। तो इसकी उम्र 11 से 15 वर्ष होती है। अमूर्त चिंतन भी करने लगता है, अर्थात मैंने कहा दिल्ली के बारे में बताओ बेटा, वो दिल्ली के बारे में बता देगा कि दिल्ली में बड़े-बड़े दुकान हैं, मकान हैं, बड़े-बड़े बिल्डिंग्स हैं, बड़े-बड़े ऑफिस हैं, क्योंकि अमूर्त चिंतन के गुण आ जाता है औपचारिक में। ठीक है, संक्रियाओं के साथ भी ये संक्रिया करना सीख जाता है। क्लियर है साथियों? चलो अब देखो जो महत्वपूर्ण है लॉरेंस कोहलबर्ग, <coughs> यहां से भी प्रश्न आपका बना है। तो कोहलबर्ग जो है अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे, इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया और इसको नैतिक चिंतन का भी सिद्धांत कहा जाता है। <coughs> सबसे पहले हम देखें नैतिकता होता क्या है। तो देखो भाई, सही और गलत की पहचान करना ही नैतिकता है। क्या सही है क्या गलत है, यदि आपने पहचान कर लिया, आपके पास गुण है तो वही आप नैतिकता है। नैतिक दुविधा, क्या सही है क्या गलत है, यदि आप निर्णय नहीं ले पा रहे हो वो नैतिक दुविधा है। और जब आप सही और गलत के बीच जब आप निर्णय करने लगते हो तो वही नैतिक तर्कणा है। ठीक है भाई। <coughs> अब लॉरेंस कोहलबर्ग ने नैतिकता के तीन स्तर बताए हैं और ये साक्षात्कार द्वारा दिए गए उत्तरों के आधार पर ही बताया है। ठीक है, पहला तो है भाई प्राक रूढ़िगत अवस्था में चिंतन, ये सबसे नीचे स्तर है। इसकी उम्र सीमा चार वर्ष से दस वर्ष होती है। और क्या सही है क्या गलत है ये मिलने वाली सजा या उपहार पर निर्भर रहता है। इसके अंतर्गत दो चरण है, एक तो है बाहरी सत्ता पर आधारित और दूसरा है साधनात्मक सापेक्ष। बाहरी सत्ता पर कैसे भाई? सोच सजा से बंधी होती है, अर्थात बच्चा सोचता है यदि मैं गलत करूंगा तो मुझे मेरे मम्मी पापा मारेंगे, यदि मैं बुरा करूंगा तो मुझे डांटेंगे, है ना। दूसरा है साधनात्मक सापेक्ष, अर्थात यदि कोई मेरे साथ अच्छा कर रहा है तो मैं भी उसके साथ अच्छा करूंगा। इसे जैसे को तैसा भी नाम दिया गया है, ठीक है भाई। उसके बाद आता है रूढ़िगत अवस्था में चिंतन। तो देखो यह कोहलबर्ग के नैतिक विकास की दूसरी अवस्था है। इसमें दो चरण इसमें भी है भाई। अब दोनों चरणों को पहले देखो। <coughs> अच्छा या अच्छी लड़की, भाई अगर मैं अच्छा व्यवहार करूंगा तो अच्छा लड़का कहलाऊंगा या अच्छी लड़की कहलाऊंगा, है ना भाई। अच्छी लड़की अच्छा लड़का, ये उन्मुखता सीखेंगा। और कानूनन व्यवस्था, भाई कानून के या नियम आदेश न्याय कर्तव्य बनाए गए उसी के दायरे में रहना चाहिए, ये बच्चा सीखेगा। कौन से? रूढ़िगत अवस्था में। अब रूढ़ी से ऊपर उठकर जिसको उत्तर रूढ़िगत कहा जाता है। अब देखो इसमें बच्चा नियम में नहीं चलेगा ना। रूढ़िगत में क्या है भाई, कोई भी कानून बना है उसी कानून के दायरे में रहकर जब काम होता है ना तो वह रूढ़िगत है। अब उस कानून को तोड़ दो, उस नियमों को तोड़ दो। भाई समाज में नियम है कि मैं देवांगन हूं तो मैं देवांगन जाति के लड़की से ही शादी करूंगा, समाज में ये नियम है। अब मैं उस नियम से आगे निकल गया, रूढ़िगत अवस्था में, उत्तर रूढ़िगत अवस्था में पहुंच गया, ठीक है भाई। अर्थात क्या सही है क्या गलत है निर्णय मैं खुद से ले रहा हूं, तो ये रूढ़िगत अवस्था में है, ठीक है भाई। तो ये सामाजिक अनुबंध, देखो ये सामाजिक है, सामाजिक अनुबंध उन्मुखता है। इस अवस्था में किशोर यह सोचने लगता है कि कुछ मूल्य कुछ अधिकार भले ही है हमारे लिए, लेकिन हमारे जो खुद की कहना चाहिए सिद्धांत उन अधिकारों से ऊपर भी हो सकते हैं और किसी के भलाई के लिए तोड़ देना भी उचित है, है ना भाई, ये कहता है। अब सार्वभौमिक नैतिकता का सिद्धांत कहता है कि कानून और देखो हमारे अंतर आत्मा की आवाज को सुनना है, हमको नियम को ध्यान न दे करके दिल क्या कहता है उसको ध्यान देना है, ये कहता है उत्तर रूढ़िगत, ठीक है भाई। <coughs> अब देखो वायगोत्स्की, वायगोत्स्की ने कहा कि देखो वायगोत्स्की पहले तो रूसी वैज्ञानिक थे भाई, इन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया है वायगोत्स्की ने।
अब वायगोत्स्की के अनुसार, उनके सिद्धांत के अनुसार बच्चा समाज और संस्कृति से अंतःक्रिया करके सीखता है, अर्थात पहले समाज में अंतःक्रिया करता है, उसके बाद उसका विकास होता है। जबकि पियाजे क्या कहते थे, पहले विकास होता है बाद में अधिगम। जबकि इसने कहा पहले यह अंतःक्रिया करेगा उसके बाद विकास होगा। <coughs> वायगोत्स्की ने दो अवधारणा दी है भाई, देख लो दोनों। एक तो है जेडपीडी, समीपस्थ विकास का क्षेत्र, जोन प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, तो वास्तविक विकास का क्षेत्र और संभावित विकास के क्षेत्र के बीच के जो स्तर है उसी को समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहा जाता है। अर्थात बच्चा साइकिल चलाना सीखता है तो अब पहले उसे मदद की आवश्यकता होती है जो दूसरों से दी जाती है, और यही मदद जेडपीडी कहलाता है। स्केफोल्डिंग भी लगभग यही है भाई, पाड़ या ढांचा जिसको कहते हैं ना, तो वयस्कों द्वारा की जाने वाली एक सामान्य मदद या मार्गदर्शन ही स्केफोल्डिंग कहते हैं। स्केफोल्डिंग देखो भाई, पाड़ या ढांचा स्केफोल्डिंग को कहा जाता है, और यही हिंदी में शब्द आया हुआ था, तो हिंदी नाम याद रखो, ठीक है भाई। अब बात करें नॉम चॉम्स्की की। देखो भाई, नॉम चॉम्स्की तो ये तो अमेरिका के रहने वाले हैं, ठीक है। इनका क्या मानना है कि बच्चे के मस्तिष्क में एक डिवाइस होता है। नॉम चॉम्स्की मानते हैं कि बच्चे के मस्तिष्क में एक डिवाइस होता है और इसी डिवाइस की वजह से बच्चा क्या करता है, भाषा सीखता है, ठीक है। नॉम चॉम्स्की ने भाषा सीखने की क्षमता को जन्मजात बताया है, ठीक है। भाषा सीखने की क्षमता जन्मजात होती है, और इन्होंने एक डिवाइस बताया जो बच्चों के मस्तिष्क में रहता है, उसका नाम लिया L A D, language acquisition device, भाषा अधिग्रहण यंत्र, ठीक है भाई। ये कहा किसने, नॉम चॉम्स्की ने। अब देखो इसके बाद में आता है ब्लूम टैक्सोनॉमी। अब ब्लूम टैक्सोनॉमी ने ये क्या है, पहले देखो अमेरिका के निवासी थे भाई, तो इनके शैक्षणिक उद्देश्य की बात करें तो इनके कई शैक्षणिक उद्देश्य हैं। सबसे पहले आता है ज्ञानात्मक पक्ष, तो इसमें मान यह ज्ञानात्मक पक्ष मानसिक क्षमताओं से संबंधित होता है, ठीक है। इसको छह भागों में बांटा गया है, ज्ञान, बोध, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण और मूल्यांकन।
दूसरा आता है भावात्मक पक्ष। इसमें भावनात्मक लगाव से जुड़ा हुआ होता है। इसके भी पांच भाग, अग्रहण या ध्यान देना, अनुक्रिया, आकलन, संगठन और मूल्यों का चरित्रीकरण। चूंकि भावनात्मक पक्ष की बात हो रही है तो इस, इसमें उत्साह, तारीफ, प्रेरणा, घृणा, ये तमाम जो चीजें हैं देखने को मिलती है। तीसरा आता है भाई इसमें क्रियात्मक पक्ष। तो इसमें शारीरिक कौशल, मोटर स्किल्स आते हैं। इसमें छह इसको भागों में बांटा गया है, सहज क्रियात्मक अंग संचालन, आधारभूत, शारीरिक योग्यता, प्रत्यक्षीकरण योग्यता, कौशल युक्त अंग संचालन और सुसंबंध सांकेतिक संप्रेषण। ठीक है भाई। <coughs> उसके बाद देखो सिगमंड फ्रायड। अब सिगमंड फ्रायड ने मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत दिया। इन्होंने मन के तीन प्रकार बताया है, चेतन मन, अर्धचेतन मन और अचेतन मन। चेतन मन <coughs> यह वर्तमान में जो विचार आते हैं उससे संबंधित है। अर्धचेतन मन कोई भी चीज की जानकारी तुरंत नहीं मिलता, बल्कि कुछ समय के बाद में जानकारी मिलता है। ये अर्धचेतन मन में कोई बात चली जाती है ना, थोड़ी देर बाद देखना, जिस समय जरूरत होती है ना उस समय याद नहीं आती, कुछ समय बाद वो याद आ जाती है। तो यही अर्धचेतन मन में चला जाता है। अचेतन मन हम पूरी तरीके से भूल चुके होते हैं, <coughs> कोशिश तो करते हैं याद करने की, लेकिन वो याद ही नहीं आता, वो अचेतन मन है। ठीक है भाई। एरिक एरिक्सन, <coughs> अब एरिक्सन ने मनोसामाजिक सिद्धांत दिया है। तो एरिक्सन के मनोसामाजिक सिद्धांत यहां से भी आपके सीटेट के एग्जाम में प्रश्न आते हैं। तो देखो सबसे पहले आता है विश्वास बनाम अविश्वास। ये शून्य से दो वर्ष तक की अवस्था है। इसमें बच्चों को प्यार मिलता है तो विश्वास की भावना, ठीक है भाई, बच्चों की अगर, अगर प्यार मिल रहा है तो बच्चों में विश्वास होता है, और यदि उनको प्यार नहीं मिलता तो अविश्वास की भावना विकसित हो जाती है। दूसरा है स्वायत्तता बनाम शर्म। <coughs> ये दो से तीन वर्ष होता है। इसमें बच्चा खुद कार्य करने की कोशिश करता है, यदि माता-पिता द्वारा उसको डांट दिया जाता है तो बच्चों में शर्म की भावना आ जाती है। तीसरा है भाई पहल बनाम अपराध बोध, तीन से छह वर्ष की उम्र है। इसमें बच्चे थोड़ा जब बड़ा होता है उसमें जिज्ञासा बढ़ने लगता है, वो उत्सुक होने लगता है, वो खुद क्या है कार्य को करने की कोशिश करता है, लेकिन जब उसको दबा दिया जाए तो उसमें दोष उत्पन्न हो जाती है।
परिश्रम बनाम हीन भावना छह से बारह वर्ष की अवस्था है। इसमें वो छोटी छोटी परिश्रम छोटे छोटे काम करने लगता है और जब कुछ गलत कर दिया करके आप उसको दबा दोगे ना तो उसमें हीन की, हीन भावना आ जाती है। ठीक है, तो ये परिश्रम बनाम हीन भावना है। पहचान बनाम भ्रांति, बारह वर्ष से अठारह वर्ष, इस उम्र में बालक अपने खुद का पहचान बनाने की कोशिश करता है और यदि वो ऐसा नहीं कर पाता तो उनमें भ्रांति उत्पन्न हो जाती है। आत्मीयता बनाम अलगाव, 18 से 35 वर्ष, इस उम्र में व्यक्ति घनिष्ठ संबंध बनाता है, दूसरे व्यक्ति के साथ घनिष्ठ संबंध बनाता है और यदि ये संबंध नहीं बना पाता तो उसमें अलगाव आ जाता है। उत्पादकता बनाम स्थिरता, ये 35 से पैंसठ वर्ष की होती है। इसमें दूसरों के बारे में ज्यादा सोचते हैं, भला करने की कोशिश करते हैं, अगर वे ऐसा नहीं कर पाते तो स्थिरता आ जाती है। <coughs> संपूर्णता बनाम निराशा, इसमें देखो, इसमें जो व्यक्ति है वे अपने पूरे जीवन में क्या किया, कौन सी इच्छा पूर्ण हुआ, उसके बारे में सोचता है। यदि उसको लगता है कि मैंने अपने जीवन में ये नहीं कर पाया, ये काम मेरा अधूरा रह गया, तो ये सोच करके वो निराश हो जाता है। तो इस तरह से ये जो सिद्धांत है, ठीक है भाई। उसके बाद देखो भाषा और विचार। भाषा और विचार पर अनेक वैज्ञानिकों ने सिद्धांत दिया है। चूंकि मैं सबसे पहले बात करूं भाषा क्या है, तो यह अपने विचारों को आदान प्रदान करने का एक माध्यम होता है, ठीक है। और भाषा विकास का सबसे संवेदनशील अवस्था प्राथमिक बचपन होता है। इसे पूर्व बाल्यावस्था के नाम से भी जाना जाता है। यहां से प्रश्न बनता है भाई और बना हुआ है। तो भाषा विकास की सबसे अच्छी अवस्था पूर्व बाल्यावस्था है या सीखने की अवस्था पूर्व बाल्यावस्था है, ठीक है। अब भाषा विकास के सिद्धांत की बात करूं तो सबसे पहले देखो जीन पियाजे। जीन पियाजे ने कहा कि पहले विचार आता है, बाद में भाषा। ठीक है भाई, जीन पियाजे ने क्या कहा, पहले विचार आता है फिर भाषा आता है। उसके बाद कहा जीन पियाजे ने आत्म केंद्रित या अहम केंद्रित होते हैं, अर्थात खेलते खेलते कुछ बोलने लगता है, ठीक है। अक्सर देखना बच्चा खेल रहा है, खुद में मगन रहता है, खुद से कुछ न कुछ बोलने लगता है, स्वयं से बात करने लगता है, यही अहम केंद्रित या आत्म केंद्रित है जीन पियाजे ने, ठीक है। पहले विकास होता है फिर बच्चा सीखता है। अब लेव वाइगोत्स्की ने क्या कहा भाई कि पहले भाषा और विचार अलग होते हैं, बाद में एक हो जाते हैं।
दो वर्ष बाद भाषा और विचार एक दूसरे पर निर्भर हो जाता है, पहले सीखना फिर विकास होता है। <coughs> अर्थात पहले भाषा और विचार अलग होते हैं और बाद में एक हो जाते हैं, लेव वायगोत्स्की ने कहा। बी एफ स्किनर ने क्या कहा भाई? <coughs> तो व्यवहारवादी स्किनर ने कहा भाषा के संबंध में, तो बच्चे साहचर्य अर्थात ठोस को शब्द से जोड़ने की कोशिश करते हैं, अनुकरण द्वारा सीखते हैं। पुनर्बलन, बच्चों को अगर हम अच्छा वेरी गुड ऐसा बोलते हैं, ये पुनर्बलन है, इससे बच्चा सीखता है। ठीक है, भाषा विकास। अब देखो स्किनर ने कहा कि अनुकरण द्वारा सीखते हैं, भाषा अनुकरण और पुनर्बलन के द्वारा सीखा जाता है, ये कहा बी एफ स्किनर ने। ठीक है भाई, उसके बाद नॉम चॉम्स्की ने क्या कहा कि बच्चों में भाषा सीखने की क्षमता <coughs> जन्मजात होती है, उनके मन मस्तिष्क में एक डिवाइस होता है जिसे एलईडी कहते हैं, भाषा अर्जन डिवाइस। ठीक है, और जिस भाषा को सुनते हैं उसका व्याकरण सरलता से सीख जाते हैं। ठीक है, इस तरह से भाषा के संबंध में मनोवैज्ञानिकों के विचार हैं भाई। अब बात करूं मैं चिंतन क्या होता है। <coughs> चिंतन जिसको थिंकिंग बोलते हैं, तो जब कोई भी समस्या का हमको समाधान करना है तो मन में जो विचार आता है ना, वही विचार चिंतन कहलाता है। ठीक है भाई, चिंतन स्वलीन होता है, अर्थात स्वयं की कल्पना में लीन रहना, और यथार्थवादी में वास्तविकता से संबंधित चिंतन होता है। ठीक है भाई, <coughs> इसी में मोस्ट इंपॉर्टेंट है यथार्थवादी चिंतन। इसके तीन प्रकार, अभिसारी, अपसारी और आलोचनात्मक। <coughs> अभिसारी चिंतन क्या है भाई, देखो इसमें समस्या एक ही बिंदु पर केंद्रित होते हैं, अर्थात किसी भी समस्या का एक ही समाधान। ये बंद उत्तर वाले प्रश्न होते हैं। जैसे प्रश्न है मान लो अभिसारी, बंद उत्तर वाले, और अपसारी, तो अपसारी मतलब यहां पर खुला। देखो दिल्ली, भाई बंद उत्तर वाले, दिल्ली की राजधानी, यहां से गलत हो गया भाई देख के, है ना, दिल्ली की राजधानी क्या है, तो दिल्ली, आंसर खत्म, और एक्स्ट्रा लिख ही नहीं सकते, ये अभिसारी है, बंद उत्तर है। <clears throat> अब अपसारी मतलब खुला उत्तर वाला, इसमें तर्क, कल्पना, सृजनात्मकता का उपयोग। जैसे दिल्ली की विशेषता बताना है, जितना लंबा चाहे उतना आप लिख सकते हो, है ना, अपने तर्क का उपयोग करके। तो ये है आलोचनात्मक। देखो भाई, अब गुण और दोष के आधार पर आप किसी बात को स्वीकार कर रहे हो तो वही आलोचनात्मक चिंतन है। <coughs> ठीक है भाई, चिंतन के सामान्य प्रकार चिंतन हो गया। आप देखो एल्बर्ट बंडूरा, अल्बर्ट बंडूरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत, तो इस सिद्धांत के अनुसार दूसरे के व्यवहार को देखकर सीखा जाता है। ठीक है भाई, किसमें? सामाजिक अधिगम का सिद्धांत अल्बर्ट बंडूरा ने दिया और इसमें दूसरे के अर्थात समाज में मान्य व्यवहार को देखकर सीखा जाता है। <coughs> जो मॉडलिंग करके सीखते हैं ना, यही अल्बर्ट बंडूरा है। ठीक है भाई, पावलोव का अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत जिसे क्लासिक, क्लासिक या क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी कहा जाता है। पावलोव रूस के वैज्ञानिक थे, इन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था। ठीक है भाई, अनुबंधन का जनक भी कहा जाता है। अब पावलोव का अनुकूलित अनुक्रिया को शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, क्लासिकल थ्योरी, परंपरागत थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है। <coughs> ठीक है भाई, पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया। इसका इस प्रकार स्टिमुलस, ठीक है भाई, उद्दीपन, इसको भोजन या कुछ भी उद्दीपन दिया जाता है कुत्ते को तो वह अनुक्रिया करता है, इसी से बेस्ड है। अब स्किनर का क्रिया प्रसूत, स्किनर किसने दिया है भाई? इसके क्रिया प्रसूत के सिद्धांत स्किनर है और इन्होंने चूहा और कबूतर दोनों जीवों पर प्रयोग किया। इन, इनका दूसरा नाम क्या है और अन्य नाम आर आर एस थ्योरी, कार्यात्मक प्रतिबद्धता का सिद्धांत, सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, अभिक्रमित अनुदेशन का सिद्धांत। ठीक है, <coughs> चूहे और ये दोनों पर प्रयोग किया है। अब एक बच्चा समस्या समाधान के रूप में, ये सीटेट से अलग है भाई, ठीक है, इसको सीटेट से जुड़ा हुआ सिलेबस में नहीं है। विज्ञान देखो, अधिगम, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, <coughs> यहां से क्वेश्चन बनता है। अधिगम जिसको सीखना या लर्निंग कहा जाता है, तो जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। ठीक है, सीखना जीवन पर्यंत, चाहे 80 साल के भी आप हो जाओ, कुछ ना कुछ अपने जीवन में सीखते ही रहते हो। सीखना अनुकूलन की प्रक्रिया है, सीखना सार्वभौमिक प्रक्रिया है। देखो भाई, जितने भी बिंदु मैंने लिखा है ना, एकदम बिंदुवार आपके पेपर में आ चुके हैं। सीखना मतलब व्यवहार में परिवर्तन है, उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, एक मानसिक प्रक्रिया है और सक्रियता पर भाई जब तक आप सक्रिय नहीं होगे आप सीख नहीं सकते। <coughs> तो अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक बालक की योग्यता, निश्चित उद्देश्य, परिपक्वता, परिवार, समाज, वातावरण, शिक्षक का व्यवहार और सीखने की इच्छा, ये तमाम बिंदुएं अधिगम को प्रभावित करता है। ई एल थॉर्नडाइक, जिन्होंने सीखने के संबंध में नियम दिए हैं। थॉर्नडाइक जो है शिक्षा मनोवैज्ञानिक थे और ये अमेरिका के थे। एक पशु मनोवैज्ञानिक के रूप में भी इसको जाना जाता है, ठीक है। <coughs> थॉर्नडाइक ने ही त्रुटि एवं प्रयास का सिद्धांत दिया हुआ है भाई। देखो, थॉर्नडाइक ने प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत दिया। थॉर्नडाइक सोचते थे कि अगर किसी की उत्तेजना को बढ़ा दी जाए तो उसके प्रति वो अनुक्रिया करेगा और जब बार बार अनुक्रिया को दोहराएगा तो कुछ ना कुछ सीखेगा, है ना। इसलिए ये भूखी जो बिल्ली है उस पर प्रयोग किया, उसके बाहर एक मछली रख दी, ठीक है भाई, उसके अंदर में एक लीवर लगा दिया था और बिल्ली जो है उछल कूद करके कोशिश करने लगी और लीवर में पैर आया तो फिर वो दरवाजा खुल गया। इसी को लेकर थॉर्नडाइक ने दो नियम दिया, एक तो प्राथमिक नियम या मुख्य नियम और दूसरा है गौण नियम। प्राथमिक नियम पर बात करूं, मुख्य या प्राथमिक नियम की मैं बात करूं यहां पर, तो अभ्यास का नियम। देखो भाई, अभ्यास का नियम क्या कहता है, किसी भी काम को हम जितना अभ्यास करेंगे उतना ही बेहतर हम उस काम को सीखेंगे, यही अभ्यास का नियम है। तत्परता का नियम कहता है कि किसी भी काम को सीखने के लिए हम जितना रुचि लेंगे, जितना तत्पर होंगे, उस काम को उतनी ही जल्दी सीखेंगे। प्रभाव का नियम कहता है <coughs> यदि सीखना संतोषजनक होता है तो तीव्र गति से सीखता है, और यदि सीखना संतोषजनक ना हो तो तीव्र गति से नहीं सीखता। इसी नियम में थॉर्नडाइक ने पुरस्कार और दंड की बात की। अगर प्रभाव पड़े ना, संतोषजनक तरीके से सीखेगा तो उसको पुरस्कार देने की आवश्यकता है। ये सभी मुख्य नियम हैं। अब गौण नियम में आ जाइए तो बहुप्रतिक्रिया का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, ये सब गौण नियम है भाई। आत्मीकरण, मनोवृत्ति, सहचर्य क्रिया का नियम इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है थॉर्नडाइक के सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया, एसआर थ्योरी। देखो थॉर्नडाइक का क्या क्या सिद्धांत है, पेपर में आ सकता है भाई, इनमें से कौन सा थॉर्नडाइक का सिद्धांत नहीं है या है, इस तरीके से। तो उद्दीपन अनुक्रिया, एसआर थ्योरी, प्रयत्न और त्रुटि का सिद्धांत, प्रयास एवं भूल का सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, संयोजनवाद का सिद्धांत, आवृत्ति का सिद्धांत और परिश्रम और धैर्य का सिद्धांत, ये सब थॉर्नडाइक के सिद्धांत है।
अब सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत जो कि गेस्टाल्टवादी ने दिया हुआ है भाई। अब देखो, गेस्टाल्टवादी ने इसको दिया है, इसका अर्थ है आकृति का समग्रता। गेस्टाल्ट का अर्थ है आकृति का समग्रता अर्थात संपूर्ण। मान लीजिए कोई बाइक देखते हैं लेने के लिए तो हम उसके समग्र रूप को देखते हैं। समग्र रूप से तात्पर्य माने मान लो हमें नया बाइक लेना है तो उसकी माइलेज क्या है, कितना एवरेज देता है, है ना, ट्यूबलेस है, क्या है, कैसे है, पूरे उनके इंटरनल क्वालिटीज को हम चेक करते हैं। ठीक है भाई, इसी सिद्धांत के प्रतिपादक जो हैं वर्दिमर, कोपका और कोहलर को माना जाता है। चलो, हल ने दिया है पुनर्बलन का सिद्धांत, याद रखेंगे भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। <coughs> वाटसन का व्यवहारवाद का सिद्धांत। देखो, वाटसन एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने व्यवहारवाद का सिद्धांत दिया है। इंपॉर्टेंट चीजों पर बात कर रहे हैं। समाज में लैंगिक मुद्दे, आप देखो <coughs> आपके प्रश्न यहां से बनते हैं, लैंगिक मुद्दे। तो भाई लैंगिक मुद्दे, अब समाज निर्माण में दो व्यक्ति की आवश्यकता होती है, कौन? स्त्री और पुरुष। ये एक सिक्के के दो पहलू हम इसको मान सकते हैं। प्राचीन काल में स्त्री को बहुत महत्व दिया जाता था। वैदिक काल में स्त्री प्रत्येक पग पर पुरुष के समान चलता था। उच्च शिक्षा प्राप्त करने का, पढ़ने लिखने का भी अधिकार था। ठीक है, अब इसका सीधा उदाहरण मैत्रेयी, गार्गी, लोपामुद्रा आदि से आप जान सकते हो, जो कि बहुत ही विदुषी महिला थी, उच्च स्तरीय, गणित, पारिस्थितिकी, समाज विज्ञान सभी में दक्ष थी। किंतु जब वैदिक काल आया तो नारी की स्थिति गिरने लगी। ठीक है भाई, अब ये जो लिंग है, जो जेंडर है, उसके तुलनात्मक अध्ययन की मैं बात करूं <coughs> तो एक तरफ लिंग है, एक तरफ जेंडर है। तो लिंग क्या है भाई? एक जैविक संरचना है, ठीक है, और जेंडर सामाजिक सांस्कृतिक संरचना। लिंग प्रकृति से दिया हुआ है, लेकिन जेंडर जो है समाज की देन है। जेंडर जो भेदभाव है ना समाज में, स्त्री पुरुष, लड़की लड़का, ये समाज ने इसको बनाया है। लिंग स्थिर है जबकि समाज एक परिवर्तनीय है, परिवर्तन संभव है, आप बदल सकते हो। ठीक है भाई।
जेंडर जो है रूढ़िवादी सोच पर आधारित है। अब लैंगिक भेदभाव कैसे होता है महिला में, कहाँ कहाँ होता है? शिक्षा के क्षेत्र में होता है, सामाजिक क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, मनोरंजन के क्षेत्र में, खेल के क्षेत्र में जो है महिला और पुरुष के बीच में भेदभाव देखने को मिलता है। लैंगिक रूढ़िवादी सोच, तो लिंग की धारणा जो पहले से चली आ रही है वही लैंगिक रूढ़िवादिता कहलाता है। लैंगिक पूर्वाग्रह अर्थात ये जन्मजात नहीं है, ये प्रायः नकारात्मक या रूढ़िवादी सोच पर आधारित होता है, लैंगिक पूर्वाग्रह। ठीक है भाई, देखो लिंग निर्धारण, इसको याद रखो, क्वेश्चन आता है। तो हमारे शरीर में दो तरह के क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, क्या क्या, एक्स और वाई। जब मेल होता है तो एक्स वाई होंगे, फीमेल होता है तो एक्स एक्स होंगे, और टोटल गुणसूत्र 46 होते हैं जो 23 के जोड़े में रहते हैं। ठीक है भाई, व्यक्तिगत भिन्नता, मैंने बात की है व्यक्तिगत भिन्नता की, क्या होता है तो भाई देखो, सर्वप्रथम व्यक्तिगत भिन्नता की बात गॉल्टन ने किया था। इनके अलावा James Drever, Tylor, Cattell, Skinner ने भी इस पर बात की थी। ठीक है, अर्थात अब व्यक्तिगत भिन्नता मतलब जो दो बच्चा किसी न किसी रूप में भिन्न होगा एक दूसरे से, चाहे शारीरिक भिन्नता हो, बौद्धिक भिन्नता हो, संवेगात्मक भिन्नता हो, व्यक्तित्व में भिन्नता हो, उपलब्धि में भिन्नता हो, गत्यात्मक कौशल में भिन्नता हो, रुचि में भिन्नता हो, अभिरुचि अभिक्षमता में भिन्नता हो या उनके मनोवृत्ति में भिन्नता हो, कुछ न कुछ भिन्नता होती है और यही भिन्नता व्यक्तिगत भिन्नता कहलाता है। ठीक है भाई। <coughs> खेल, खेल को देखिए, खेल क्या होता है? कोई ऐसा कार्यकलाप जिसको करने से बच्चों को आनंद मिलता है, खेल है। कुछ भी काम जिसको करने से बच्चों को अच्छा लगे, आनंद की प्राप्ति हो, वो खेल है भाई। अब एससीईआरटी में लिखित बुक के आधार पर खेल पांच प्रकार का होता है। डीएलएड की पुस्तक है भाई, सुंदरलाल शर्मा मुक्त विश्वविद्यालय। तो पांच प्रकार के खेल बताए गए हैं, मुक्त और संरचनात्मक खेल, बाहरी और भीतरी खेल, व्यक्तिगत और सामूहिक खेल, ओजस्वी और शांत खेल और संवेदी क्रियात्मक खेल। ठीक है, तो पियाजे के संज्ञानात्मक विकास में भी खेल की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कुछ खेल विधि और उसके जनक को याद रख लेंगे भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपका बना हुआ है।
किंडरगार्टन फ्रॉबेल हैं इसके जनक। मॉन्टेसरी के जनक हैं मारिया मॉन्टेसरी। ह्यूरिस्टिक के जनक आर्मस्ट्रांग है। प्रोजेक्ट विधि किलपैट्रिक हैं। डाल्टन श्रीमती पार्कहर्स्ट हैं और बालचर है बेडेन पावेल। ठीक है, ये खेल विधि और उनके जनक है, इंपॉर्टेंट है भाई, यहाँ से भी आपको याद रख लेना है। कुछ परिभाषा, अभिरुचि क्या कह, किसे कहते हैं? तो ऐसे भाव की अनुभूति जो किसी वस्तु पर दिए जाने वाले ध्यान या कोई इच्छा के साथ किया जाए, अर्थात जब इच्छा से रुचि के साथ जब आप कुछ काम करते हो तो वही अभिरुचि कहलाता है। ठीक है भाई, अभिक्षमता क्या है? किसी विशेष क्षेत्र का ज्ञान, अभिरुचि, कौशल आदि विकसित करने की क्षमता अभिक्षमता। अर्थात किसी विशेष क्षेत्र में ज्ञान अर्जित करने की, कौशल विकसित करने की क्षमता अभिक्षमता। किसी विशेष क्षेत्र में कौशल विकसित करने की क्षमता अभिक्षमता कहलाता है। ठीक है, स्मृति क्या है? तो देखो भाई, यह एक मानसिक प्रक्रिया है। इसमें व्यक्ति धारण की गई वस्तु को पुनः स्मरण करके चेतन में लाकर उपयोग करता है, वही स्मृति कहलाता है, मेमोरी जिसको बोलते हैं। ठीक है भाई, वुडवर्थ ने कहा कि जो बात पहले सीखी जा चुकी है उसे स्मरण करना ही स्मृति है, स्मृति है। ठीक है, अब विस्मृति क्या है? तो स्मृति के विपरीत क्रिया ही विस्मृति है। यह भी एक मानसिक प्रक्रिया है, क्योंकि भूतकाल के सभी अनुभव जो वर्तमान चेतना में लाने के असफलता, देखो भाई, जो आप भूतकाल में सीख चुके हो, यदि आप उसको याद करते हो, वो याद आता है तो वो स्मृति है, और यदि वो याद न आए, आप याद करने में असफल हो जाओ, तो वो अविस्मृति या विस्मृति कहलाता है। ठीक है, अब आते हैं समावेशी शिक्षा। क्या होता है भाई ये समावेशी शिक्षा? देखो, ऐसी शिक्षा जिसमें सभी तरह के बच्चे शामिल होते हैं, चाहे बच्चा दिव्यांग हो, चाहे प्रताप सामान्य हो, चाहे प्रतिभाशाली हो। अर्थात जब सभी बच्चों को नियमित स्कूलों में शिक्षा दी जाती है तो वही समावेशी शिक्षा कहलाता है। और एनसीईआरटी के बुक के अनुसार जाति, लिंग, समाज, परिवार आदि के आधार पर जब बिना भेदभाव के एक ही विद्यालय में जब शिक्षा दिया जाता है तो वही सामाजिक, देखो, समावेशी शिक्षा कहलाता है। ठीक है भाई, अब देखो शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009। चलिए बात करते हैं शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की, जिसको अंग्रेजी में राइट टू एजुकेशन एक्ट बोलते हैं, आरटीई 2009। बात करें हम एक एक बिंदु पर बात करेंगे, उन तमाम बिंदुओं को मैं इस वीडियो में साझा कर रहा हूं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ चुकी हैं। वर्ष 2009 में बालकों का निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पास किया गया। देखिए 2009 के नाम से इसको जाना जाता है, शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009, जो कि 1 अप्रैल 2010 को कानून के रूप में पूरे देश में लागू किया गया है। ठीक है भाई, उसके बाद देखो वर्ष 2002 में संविधान के 46वें संशोधन द्वारा अनुच्छेद 21 ए के भाग 3 के माध्यम से 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रावधान किया गया। देखो ये प्रश्न जो है आपके सीजी टेट की परीक्षा में आ चुका है। तो अनुच्छेद 21 ए के तहत निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की बात कही गई है। यदि बच्चा दिव्यांग है तो मुफ्त शिक्षा 6 से 18 वर्ष तक रखा गया है। धारा 12 क्या कहता है भाई, आरटी 2009 के अनुसार प्राइवेट स्कूलों में गरीब बच्चों के लिए 25% सीट आरक्षित होती है। ठीक है, कोई भी प्राइवेट स्कूल है वहां पर जो 25% जो सीट है गरीब बच्चों के लिए रहेगी, याद रखना। इसीलिए देखना आरटीई के तहत बहुत सारे बच्चों का एडमिशन होता है। ठीक है भाई, प्रति व्यक्ति फीस लेने पर यदि उन बच्चों से किसी तरीके से फीस लिया जाता है तो उस फीस का, उस शुल्क का 10 गुना जुर्माना देना होगा। <coughs> किसी बालक के पास जन्म प्रमाण पत्र यदि नहीं है तो उसके वजह से उनको प्रवेश देने से नहीं रोका जा सकता। ये भी अत्यंत महत्वपूर्ण बिंदु है। आजकल जन्म प्रमाण पत्र की आवश्यकता तो होती है, लेकिन यदि नहीं है तो भी उसको एडमिशन देना होगा, चाहे वो शासकीय संस्था रहे या कोई प्राइवेट संस्था ही क्यों न रहे। शैक्षिक वर्ष के प्रारंभ में बच्चों को प्रवेश दिया जाएगा। देखो जब एडमिशन होता है प्रारंभ में जून जुलाई में तो बच्चों को प्रवेश दिया जाएगा। किसी भी स्टूडेंट को फेल नहीं किया जाएगा। देखो भाई, कोई भी स्टूडेंट को फेल नहीं किया जा सकता और न ही उसको विद्यालय से निकाला जा सकता है। बच्चों को शारीरिक दंड भी नहीं दिया जा सकता और न ही प्रताड़ित किया जा सकता है। ये आरटीई एक्ट 2009 कहता है। और धारा 24 में शिक्षकों के कर्तव्य की बात की गई है।
शिक्षकों की ड्यूटी के संबंध में भी यहाँ बात है, जिसमें शिक्षकों को केवल तीन ही कार्य में ड्यूटी लगाया जा सकता है। एक तो जनगणना के कार्य, चुनाव के कार्य और आपदा प्रबंधन की जब स्थिति आती है तब इन तीनों के अलावा किसी अन्य कार्य में ड्यूटी नहीं लगाया जा सकता। प्राथमिक कक्षा में छात्र और शिक्षक की अनुपात की मैं बात करूं तो तीस अनुपात एक अर्थात तीस बच्चों में एक शिक्षक की उपस्थिति होनी चाहिए। और अपर प्राइमरी की बात करूं, उच्च प्राथमिक की मैं बात करूं तो 35 में एक शिक्षक होना चाहिए। यदि 25 बच्चे जिस विद्यालय में हैं वहां पर एक शिक्षक की उपलब्धता जरूरी है। कक्षा एक से आठवीं तक प्रवेश देने, देखिए प्रवेश दिए बच्चों की संख्या यदि 200 से अधिक हो जाती है तो ये अनुपात चालीस अनुपात एक हो जाएगा। ठीक है भाई, कुछ और महत्वपूर्ण बिंदु देखो, यदि प्राथमिक स्तर में डेढ़ सौ से अधिक बच्चे हैं तो वहां पर एक प्रधान पाठक होगा और पांच शिक्षक होगा। ये बेहद जरूरी है भाई। इसके अलावा देखो, शिक्षक एक सप्ताह में 45 घंटा पढ़ाई कराएगा। ठीक है भाई, उनकी टाइम टाइम लिमिट है 45 घंटा। प्राथमिक शाला में 800 घंटे साल में और 200 दिन। वैसे ही उच्च प्राथमिक शाला में 1000 घंटे और 200 दिन कक्षा खुलना, कक्षा लगना अनिवार्य है। ठीक है भाई, कक्षा आठवीं तक की कोई भी बच्चे को निष्कासित नहीं किया जाएगा। और प्राथमिक स्कूल बच्चों के घर से एक किलोमीटर के दायरे में होना चाहिए। अपर प्राइमरी देखो, इसमें शाला प्रबंधन समिति के एसएमसी में अभिभावक ही एसएमसी के अध्यक्ष होना चाहिए। स्कूल विकास के अनुदान एवं खर्च जो है एसएमसी का होगा। विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं उसके लिए समावेशी शिक्षा, अर्थात उनको एक साथ बैठाकर शिक्षा मुहैया कराया जाना है। ठीक है भाई, अब बात करें हम राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एनसीएफ 2005 की। <coughs> तो भारत में शिक्षा पाठ्यक्रम कैसा होगा? देखो भाई, भारत में शिक्षा का पाठ्यक्रम कैसा होगा, इसके निर्माण के लिए जो रूपरेखा तैयार की जाती है उसे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा कहते हैं। और यह मानव संसाधन विकास मंत्रालय की पहल पर एनसीईआरटी द्वारा तैयार किया गया एक नवीन दस्तावेज है। ठीक है, इसको प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में तैयार किया गया था एनसीएफ को, और इनका प्रमुख उद्देश्य ही था मातृभाषा में शिक्षा देना। ठीक है भाई, चूंकि इस एनसीएफ का निर्माण अंग्रेजी भाषा में हुआ है, लेकिन इसको अनुवाद आठवीं अनुसूची के सभी 22 भाषाओं में किया गया है। ठीक है, और इसका थीम क्या था भाई? शिक्षा बिना बोझ के। एनसीएफ का थीम था शिक्षा बिना बोझ के। इसका उद्भव 2005 में हुआ, जिसमें रविंद्रनाथ टैगोर ने सभ्यता और संस्कृति नामक एक निबंध लिखा था, उसी से हुआ। एनसीएफ 2005 के जो अध्यक्ष थे प्रोफेसर यशपाल जी। अब तक कुल पांच बार राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की जो रूपरेखा है वो तैयार हो चुकी है। देख सकते हो भाई, 1975, 1988, 2000, 2005, चार बार। और वर्तमान में जो N, NEP new education policy है उसको भी हम इस श्रेणी में रख सकते हैं। ठीक है भाई, सबसे देखो अब तक देखो, अब यहाँ बात करें पहली से पांचवी तक के छात्रों को कब किसे कैसे क्या क्या पढ़ना है, ये तमाम चीजों की जानकारी हमको एनसीएफ से मिलती है। एनसीएफ के महत्वपूर्ण पांच सिद्धांत और यहीं से आपके बिंदु पूछते हैं पेपर में सीटेट की। ठीक है भाई, तो ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ना, रटंत प्रणाली से मुक्त करना। देखो, आप जो भी ज्ञान बच्चों को दे रहे हैं वह उसके परिवेश से, उसके पर्यावरण से मिला जुला हो। रटने को बढ़ावा न दें, बल्कि समझने पर व्यवहारिक ज्ञान को महत्व दें। शिक्षा जो है बाल केंद्रित हो, अर्थात बच्चों के रुचियों का ध्यान रखा जाए। कक्षा कक्ष में गतिविधियों का समावेश हो और लचीला बनाया जाए। राष्ट्रीय महत्व बिंदु को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए। तो ये पांच महत्वपूर्ण जो सिद्धांत है एनसीएफ 2005 के संबंध में। अब एनसीएफ में पाठ्यक्रम के बारे में क्या कहा गया है? हिंदी शब्द देखो, पाठ्यक्रम जो हिंदी के शब्द हैं ये दो शब्द से मिलकर बना है, पाठ्य धन क्रम। पाठ्य का अर्थ होता है <coughs> पढ़ने योग्य और क्रम का अर्थ होता है एक निश्चित व्यवस्था। अर्थात जब पढ़ने योग्य विषय वस्तु एक निश्चित क्रम में होता है तो उसे ही पाठ्यक्रम कहा जाता है। और आप देखेंगे जब आप कोई भी विषय की पुस्तक खोलते हैं ना, तो पाठ्यक्रम सबसे शुरू में होता है, कैरिकुलम सबसे शुरू में होता है, जिसमें लिखा होता है एक तरफ तो पाठ है, पाठ सबसे पहले पाठ लिखा होगा, पाठ का नाम लिखा होगा, पृष्ठ संख्या लिखी होती है। पाठ में मान लीजिए पाठ एक लिखा है, ठीक है, छह साल की छोकरी, मतलब पाठ एक पहले में लिखा है, फिर दूसरे में छह साल की छोकरी, फिर तीसरा पृष्ठ में लिखा है दो पृष्ठ में है। इस तरीके से एक पाठ्यक्रम होता है। वैसे ही जितना जैसे 25 पाठ है मान लीजिए, तो आपके इन 25 पाठों का ब्यौरा उस पेज में अंकित रहेगा। ठीक है, अब फ्रॉबेल ने पाठ्यक्रम को लेकर क्या तर्क दिया, क्या कथन दिया, तो पाठ्यक्रम समस्त मानव जाति के गुणों का सार है। ठीक है भाई, अब एनसीएफ 2005 में शिक्षक के क्या दृष्टिकोण होना चाहिए। एनसीएफ कहता क्या है कि शिक्षक ज्ञान का स्रोत नहीं है। याद रखना भाई, शिक्षक ज्ञान प्रदान नहीं करता। एनसीएफ 2005 का कहना है कि शिक्षक सिर्फ सुगम करता या सुविधा दाता है, वो केवल सुविधा प्रदान करता है, एक फैसिलिटेटर है। कब कहा? एनसीएफ 2005 में कहा गया है कि शिक्षक सिर्फ सुविधा दाता है। बच्चे को मान लीजिए हमको अ आ सिखाना है, तो हमको अ आ सिखाने के लिए उनको सुविधा देना है। एक एकत्र स्कूल दे दिए, हम उसको सुविधा दे रहे हैं, उसके सामने हमने ब्लैक बोर्ड में लिख दिया, एक चार्ट में उनको बता दिया, तो ये सुविधा है जो एक शिक्षक बच्चों को प्रदान करता है, इसलिए सुविधादाता या सुगम करता कहा गया है। एनसीएफ 2005 में बालक के प्रति क्या दृष्टिकोण है, तो प्रत्येक बच्चे में सीखने की क्षमता अलग-अलग होती है, इसी को व्यक्तिगत भिन्नता भी कहते हैं, हमने पढ़ा है। ठीक है भाई, अतः शिक्षक को प्रत्येक बच्चों को उनके हिसाब से सीखने का मौका देना चाहिए। आप मान लीजिए अ से आहा तक सिखाने के लिए यदि आपने 45 दिन का समय लिया है, जरूरी नहीं है कि आप सभी बच्चों के लिए तय कर दीजिए, ये, ये गलत है भाई। यदि आप 45 दिन सभी बच्चों के लिए तय किए हुए हैं वो गलत है। कोई बच्चा तो इसको 30 दिन में ही सीख सकता है, कोई बच्चा इसको सीखने में 60 दिन का समय लेगा। तो बच्चों को उसके हिसाब से सीखने के लिए टाइम भी आप दीजिए। <coughs> ठीक है भाई, अब बात करेंगे हम नई शिक्षा नीति, जिसे एनईपी बोलते हैं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020, नई शिक्षा नीति 2020 के नाम से भी इसको संबोधित किया गया है। तो इसके कुछ फैक्ट पर बात करें, शिक्षा के क्षेत्र में नई क्रांति लाने के लिए नई शिक्षा नीति आई, जो 34 साल बाद ये शिक्षा नीति जो है आई है। ठीक है, 34 साल बाद में ये शिक्षा 1986 में शिक्षा नीति आई थी, 86 में। उसके बाद ये जो है चौंतीस साल बाद में ये शिक्षा नीति आई है। और ये जो भारत में ये जो शिक्षा नीति 2020 में बनी है, इनके जो शिक्षा के क्षेत्र में आधार क्या है, तो देखो five plus three plus three plus four ये है, ठीक है। Five plus three plus three plus four यह शिक्षा का आधार है जो कि एनसी एनईपी में होगा। अब इसमें जो पांच है वो nursery, junior KG, junior KG, class one, class two, ठीक है भाई। अर्थात देखो भाई, कक्षा तीन, इसमें तीन साल की उम्र से बच्चा एडमिशन ले लेगा, ये प्राइमरी स्टेज है। अब ये तीन साल की उम्र से नर्सरी पढ़ेगा, चार की उम्र में जूनियर केजी पढ़ेगा, पाँच की उम्र में सीनियर केजी पढ़ेगा, छह की उम्र में क्लास वन, सात की उम्र में क्लास टू, ठीक है। ये होगा फाइव प्लस थ्री। अब तीन, चार और पांच को प्लस थ्री में रखा गया है, उसके बाद फिर से प्लस थ्री में छह, सात, आठ को प्लस फोर, नौवीं से बारहवीं तक को फिर प्लस फोर में। इस तरह से five plus three plus three plus four का ये जो कॉन्सेप्ट है एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी में काम आएगा भाई, ठीक है। एजुकेशन सिस्टम वही रखा गया है। उसके बाद देखो, नई शिक्षा नीति को कैबिनेट में 29 जुलाई 2020 को मंजूरी दी गई थी। उसके बाद में इसको भारतीय कैबिनेट में 20 मार्च 2022 को पास किया गया। भारत में जो नई शिक्षा नीति 2020 एक साथ एक रूप में 1 अप्रैल 2022 को लागू किया गया है, ये पूरे जो देश में लागू हो गया भाई। यह स्वतंत्र भारत की तीसरी शिक्षा नीति है। और इसके पहले जो शिक्षा नीति बनी है उसको भी देखिए, उन्नीस सौ अड़सठ में शिक्षा नीति बनी थी, उसके बाद <coughs> छियासी में बनी, उसके बाद में ये बयानबे, फिर 2020। चूंकि ये जो छियासी में बनी कुछ संशोधित रूप था मेरे ख्याल से, ठीक है भाई। अब भारत में पहली शिक्षा नीति इंदिरा गांधी के द्वारा लागू की गई थी, याद रखेंगे भाई, पहली शिक्षा नीति इंदिरा गांधी द्वारा लागू की गई थी। <coughs> नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार केवल बारहवीं क्लास को ही बोर्ड का दर्जा। देखिए, जब नई शिक्षा नीति लागू होगा तो दसवीं तक कोई बोर्ड परीक्षा नहीं, सिर्फ बारहवीं कक्षा की परीक्षा ही बोर्ड परीक्षा होगा। सुनने में आ रहा था कि कई सारे राज्यों में लागू हो चुका है और कई सारे राज्यों में इस वर्ष लागू होगा, हालांकि बहुत सारे राज्य इसको फॉलो कर भी रहे हैं। तो नई शिक्षा नीति को एनएचईपी बिल के तहत जारी किया गया है। कक्षा पांच तक की शिक्षा मातृभाषा में या स्थानीय भाषा में देने की बात कही गई है।
देखिए, इसमें जो शिक्षा में सरकार निवेश करता है ना, तो कितना पूंजी निवेश करेगा, तो जीडीपी का छह प्रतिशत हिस्सा या छह परसेंट जो है शिक्षा में लगाया जाएगा। ठीक है भाई, एमएचआरडी का नाम बदल करके मानव संसाधन जो विकास मंत्रालय है ना, उसका नाम बदल करके शिक्षा मंत्रालय करने के भी मंजूरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, नई शिक्षा नीति 2020 में की गई है। ठीक है, एमफिल की जो पढ़ाई होती थी उसको पूरी तरीके से समाप्त कर दिया गया है और 2020 तक बीएड की डिग्री भी चार साल की हो जाएगी, जिसको इंटीग्रेटेड कोर्सेज कहा गया है। बीएससी बीएड या बीए बीएड यही चलेगा। ठीक है, 2030 तक चलेगा भाई, उसके बाद खत्म हो जाएगा। <coughs> उसके बाद में देखो, शिक्षा समिति और कुछ शिक्षा आयोग की हम बात कर लें तो शिक्षा समिति और शिक्षा आयोग, काफी सारी समितियां भी चलती हैं, आयोग भी हैं। देख लो, भारत में शिक्षा समिति है चार्ल्स वुड समिति, जिसका गठन 1824 में चार्ल्स वुड द्वारा किया गया। इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। छोटी छोटी चीजें हैं, उसको आप देख लीजिए। हंटर का शिक्षा आयोग, ये ये जो है स्वतंत्रता के पहले की जो शिक्षा नीति है, ठीक है, हंटर की शिक्षा नीति जब बनी थी ना अठारह सौ बयासी तिरासी में, तो इसका उद्देश्य था भारत में महिला शिक्षा का विकास करना। उसके बाद जब भारत स्वतंत्र हुआ और स्वतंत्रता के बाद कुछ शिक्षा नीतियां आई, जैसे डॉक्टर एस राधाकृष्णन आयोग, इसका गठन अड़तालीस उनचास में हुआ था। ये विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना इसी वर्ष इसी टाइम में की गई थी। मुदालियर शिक्षा आयोग, जिसमें माध्यमिक शिक्षा आयोग भी इसको कहा जाता है, मुदालियर शिक्षा आयोग, इसकी गठन उन्नीस सौ बावन तिरपन में हुआ। यह माध्यमिक शिक्षा पर विचार किया गया था। कोठारी आयोग में उन्नीस सौ चौसठ में हुआ। इसका जो उत्तरदायित्व तो नैतिक शिक्षा पर ध्यान देना था। ठीक ऐसे ही राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी जब बनी तो इसको संशोधित किया गया उन्नीस सौ बयानबे के रूप में। ठीक है भाई, छियासी से बयानबे वो एक ही है, संशोधित रूप दिया गया था। इसके आचार्य राम मूर्ति समिति भी कहा जाता है और इसको सजग और मानवतावादी समाज के लिए इसका इस्तेमाल किया गया था। ठीक है, उसके बाद आता है प्रोफेसर यशपाल समिति, जिसका गठन उन्नीस सौ बयानबे में हुआ। यही राष्ट्रीय शिक्षा नीति का संशोधित रूप इसको हम बोल सकते हैं। इसमें बच्चे जो है बिना बोझ के, बस्ते का बोझ कम करने की बात की गई थी, अर्थात बोझ मुक्त शिक्षा की बात इसमें कही गई थी। ठीक है भाई, उसके बाद महत्वपूर्ण बिंदु आता है जो है वंचित बालक। तो देखो वंचित बालक को भाई अच्छे से देखो क्या है।
तो ऐसे बालक जो जीवन की मूलभूत सुविधाओं से वंचित रह जाते हैं, वंचित बालक कहलाता है। अर्थात देखो, प्रत्येक बालक को हम वंचित कह सकते हैं क्योंकि वे कुछ न कुछ सुविधा से वंचित रहते ही हैं। ठीक है भाई, भारत में अगर वंचित बालक को हम नामांकित करें तो आदिवासी बालक, दलित वर्ग के बालक, जाति समुदाय के जो पिछड़े बालक रहते हैं, उन सभी बालकों को वंचित बालक की श्रेणी में रखा गया है। देखो भाई, ये जो महामैराथन की क्लास है, हम लगातार आपके लिए लंबी क्लास है, स्पेशली आप सभी के लिए सीटेट की तैयारी के लिए हम लेकर आए हैं। देखो, वंचित बालक की हम पहचान कैसे करेंगे? देखो, जो बच्चे सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक रूप से पिछड़े होते हैं वे वंचित बालक हैं। ठीक है भाई, अर्थात उनकी पारिवारिक स्थिति कमजोर है, रूढ़िवादी है, माता पिता भी शिक्षित नहीं है, सामाजिक भी पिछड़ा हुआ है समाज में। ठीक है, तो ऐसे ऐसे बालक जो हैं उनकी स्थिति कैसी हो जाती है? शैक्षिक स्तर निम्न हो जाता है, अल्प भाषात्मक विकास होता है, बाहरी दुनिया से अनभिज्ञ हो जाते हैं, आत्मविश्वास भी कमी होती है और बुरे आदतों के भी शिकार हो जाते हैं। ठीक है, इनके लिए शिक्षा भी व्यवस्था शासन प्रशासन द्वारा की जाती रही है। हस्तक्षेपण के द्वारा जीवन स्तर में सुधार लाया जाता है। भाषा संवर्धन कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाता है। समावेशी शिक्षा में ऐसे बालकों को शिक्षा देने की भी व्यवस्था है। आत्मविश्वास की भावना भी जागृत करने का प्रयास किया जाता है। ठीक है, देखो इसके प्रकार की मैं बात करूँ ना तो इसको अनेक प्रकारों में हम विभक्त कर सकते हैं। जैसे सामाजिक रूप से है तो उसको अलग डिवाइड कर सकते हैं, आर्थिक है तो उसको अलग, संवेगात्मक, सांस्कृतिक और शिक्षक शिक्षण दृष्टि से या शिक्षकीय दृष्टि से। ठीक है भाई, तो उसको भी हम अलग कर सकते हैं। क्लियर है? अब पिछड़ा बालक, ऐसे बालक जिस, जिसका जो शैक्षणिक स्तर है अपने हम उम्र जो बालक है उनसे पिछड़ा हुआ होता है। अर्थात मान लीजिए कि श्याम कक्षा चौथी में पढ़ता है और दिनेश भी कक्षा चौथी में पढ़ता है। अब श्याम पढ़ाई में बढ़िया है, होशियार है, लेकिन दिनेश उस स्तर में नहीं है, अर्थात उसको पहली कक्षा का सवाल भी नहीं आता, जबकि वो चौथी में पढ़ रहा है, अर्थात वो पिछड़े बालक की श्रेणी में आता है। ठीक है भाई, अब इस पिछड़े बालक को दो प्रकार से हम बांटते हैं, एक तो सामान्य बालक और दूसरा विशिष्ट बालक। ठीक है भाई, अब पिछड़ापन होने का क्या कारण हो सकता है? ऐसे बच्चे पिछड़ जाते हैं शिक्षा में, तो कैसे पिछड़ते होंगे, क्या रीजन है, क्या वजह है?
देखो भाई, कम या निम्न बुद्धि, जिन कई बच्चे ऐसे होते हैं जो कम बुद्धि, अल्प बुद्धि वाले बालक होते हैं, वे भी पिछड़ जाते हैं। शारीरिक जिनका स्वास्थ्य भी कमजोर होता है, ठीक है, वो भी शैक्षणिक स्तर में पिछड़ते हैं, शारीरिक दोष होते हैं, दिव्यांगता की श्रेणी में रहते हैं बहुत सारे बच्चे। पारिवारिक स्थिति, स्कूल का वातावरण और संवेगात्मक अस्थिरता की वजह से भी बच्चे पिछड़ जाते हैं। ठीक है भाई, अब पिछड़े बालक की जो विशेषताओं की मैं बात करूं तो ऐसे बालक क्या है भाई, मंद गति से सीखता है, जिसको मंद बुद्धि बालक हो बोलते हैं ना, वो धीमी गति से सीखता है। उसके हम उम्र साथी आगे निकल जाते हैं लेकिन उसका स्तर धीमा होता है। वे अपने आप को ढाल नहीं पाते, समायोजित नहीं कर पाते। वो चिंतन का भी अभाव होता है, सूक्ष्म कुछ भी आप बताए रहोगे वो कुछ ही सेकंड में उसको भूल जाता है। उनमें एकाग्रचित्ता नहीं होती। मेरे विद्यालय में ऐसे बच्चे हैं जो एकाग्रचित नहीं, उसको बार बार समझाने के बाद भी वो कक्षा में आप पढ़ा रहे हो फिर भी वो कक्षा से बाहर घूमने लगता है। तो ऐसे बालक भी हैं जिसकी शैक्षणिक जो उपलब्धि है कम होती है। ठीक है भाई, उसके बाद पिछड़ापन को कैसे दूर करें, तो इसके लिए तो सबसे पहले है, फर्स्ट ऑफ ऑल है, आप उसकी जो स्वास्थ्य की जांच करवाएं, वो बहुत जरूरी है। क्योंकि अगर ऐसे बच्चों की शुरुआती स्टेज है तो वो उसमें सुधार संभव है। पौष्टिक आहार खान पान की वजह से भी पिछड़ापन आ जाता है, तो उनको उचित खान पान मुहैया कराना भी प्रमुख उद्देश्य है। और इसी वजह से शासन द्वारा वर्तमान में जो मध्याह्न भोजन की व्यवस्था की गई है। व्यक्तिगत ध्यान भी देना जरूरी है। ऐसे बालक जो कक्षा में अन्य बच्चों की तुलना में कमजोर हैं उस पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होती है। उसको अन्य क्षेत्र के लिए भी प्रेरित करना होगा, क्योंकि कई बच्चे ऐसे भी होते हैं भले वो पढ़ाई लिखाई में कमजोर हैं लेकिन वो दूसरे क्षेत्र में ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो उन बच्चों को अगर उन लगता है हमको एक शिक्षक के नाते कि वो दूसरे कार्य में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, उसमें ज़्यादा वो रुचि रखते हैं, तो उस क्षेत्र में उसको आगे बढ़ने का अवसर देना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से पिछड़े बालक के जो समस्याएं हैं उनको हम सुधार सकते हैं। अब हम बात करें विकलांग बालक, जिसको आज वर्तमान में दिव्यांग बालक की श्रेणी में रखा गया है, अर्थात दिव्यांग बालक कहा जाता है। देखो विकलांग बालक, तो विकलांग बालक क्या होता है? वह स्थिति जो किसी भी व्यक्ति को किसी आयु में उसके सामान्य व्यवहार या कार्य करने की क्षमता को प्रभावित करता है। अर्थात शरीर के किसी अंग की कार्य करने की क्षमता जब कम हो जाती है या बिल्कुल भी नहीं रहती तो वही विकलांग बालक कहा जाता है, जो वर्तमान में दिव्यांग बालक कहलाता है। अर्थात या तो उसके कोई भी अंग अच्छे से काम नहीं करता या उसके अंग जो है होते ही नहीं है, है ना, या किसी दुर्घटनावश क्या हो जाता है भाई, उनकी क्षमता अल्प हो जाती है।
तो विकलांगता के पीछे अनेक रीजन भी हो सकते हैं, जैसे वंशानुक्रम। कभी-कभी पीढ़ी दर पीढ़ी भी ये कारण निकल कर आती है, या कभी अभिभावकों की अज्ञानता की वजह से उनको आ, पता नहीं होता कि कैसे परवरिश करना है, कैसे बच्चों की देखभाल करना है, तो ये भी बड़ी वजह होती है कि आगे चल के उसमें दिव्यांगता आ जाती है। दुर्घटना, किसी भी बड़ी दुर्घटना के शिकार होने की वजह से भी <coughs> विकलांगता आ जाती है। प्राकृतिक आपदा भी घटित होता है, इसके वजह से भी दिव्यांगता आती है। ठीक है, अब ये विकलांगता के प्रकार की मैं बात करूं यहाँ पर, तो सरकार द्वारा जो विकलांगता है, देखिए चार प्रकार के होते हैं। अब क्या क्या है भाई, एक तो चक्षु विकलांग, दूसरा श्रवण बालक, तीसरा वाणी दोष और चौथा है अपाहिज या शारीरिक विकलांग। ये चार प्रकार के चक्षु विकलांग में पूर्ण और आंशिक ये दोनों आते हैं ना, तो इस तरीके से चार प्रकार की श्रेणी बांटा गया है। उसके बाद है मानसिक मंद बालक। तो ऐसे बालक जिनकी मानसिक योग्यता सामान्य बालकों की तुलना में कम होती है, वो मानसिक मंद बालक कहलाता है। अर्थात इसकी जो बुद्धि लब्धि है अस्सी से कम होगी, ठीक है भाई, मानसिक मंद बालक। तो देखो इनमें ये जो चार मैं दिया हूँ, लिखा हुआ हूँ, आप देख पा रहे होंगे, सत्तर से अस्सी जिसकी बुद्धि लब्धि है अल्प बुद्धि, पचास से सत्तर मूर्ख बुद्धि, पच्चीस से पचास मूढ़ बुद्धि और पच्चीस से कम जड़ बुद्धि। तो ये चारों प्रकार के बालक मंद बुद्धि में ही आते हैं भाई, ठीक है ना। अब इनकी विशेषताओं की मैं बात करूं तो इनका विकास भी सामान्य बालकों की तुलना में धीरे होता है, ये धीरे सीखते हैं, ठीक है। बुद्धि लब्धि इनकी अस्सी से कम होती है, सीखने की क्षमता भी कम होता है, एकाग्रचित नहीं होते, कुछ भी आप बोलोगे कुछ ही पल में वो भूल जाता है उस चीज़ को। इसकी स्मरण शक्ति, याददाश्त भी बहुत ही दुर्बल होती है, इनमें नैतिक गुणों का अभाव होता है। तो ये है मंदबुद्धि बालक की विशेषता। मानसिक मंदता किस कारण से आ जाती है? सबसे बड़ा कारण और पहला कारण है वंशानुक्रम। आप अक्सर देखोगे, आप जिस विद्यालय में पढ़ते या पढ़ाते होंगे, ठीक है भाई, तो वहां पर जब एक बच्चा ऐसे मंद है अनुवांशिक रूप से, उनके कई भाई बहन आते हैं, वो भी वैसे ही स्तर के रहते हैं, तो ये अनुवांशिकी की वजह से होता है।
गर्भावस्था में माँ का यदि स्वास्थ्य खराब हो जाता है, माँ के स्वास्थ्य पर यदि कोई प्रभाव पड़ता है तो भी जो है मानसिक मंदता आ जाती है। संवेग पर नियंत्रण यदि नहीं कर पाते, गुस्सा हो, भय हो, तो भी इसका प्रभाव जो है देखने को मिलता है। ठीक है, अब ये जो मानसिक मंद बालक हैं उनके लिए शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए? तो पहले तो उनको पढ़ने लिखने बोलने की शिक्षा देना बेहद जरूरी है। उनको सही आचरण की शिक्षा दी जाए, शारीरिक शिक्षा भी दे और स्वच्छ भोजन खान पान से संबंधित शिक्षा भी उनको देना अति आवश्यक है। अब आता है साथियों विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। अब विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे ये कौन है? तो देखो भाई, विशिष्ट बालक तो ऐसे बालक जो शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, संवेगात्मक रूप से सामान्य बालकों में वृद्धि और विकास की दृष्टि से इतने भिन्न होते हैं कि स्कूल में शिक्षा का लाभ नहीं उठा पाते। अर्थात विशिष्ट बालक, देखो कई विशिष्ट बालक मतलब जो मानसिक रूप से कमजोर हो या जो बहुत ज्यादा बौद्धिक क्षमता वाले हो, जिसमें संवेगात्मक अस्थिरता है, मतलब सभी प्रकार के, चाहे वो कमजोर हो पढ़ने में, होशियार हो, सभी ये विशिष्ट श्रेणी के, मतलब उसमें कुछ विलक्षण प्रतिभा है, चाहे न सीखने की प्रतिभा हो, सीखने की प्रतिभा हो, ये सभी विशिष्ट बालक है। और यही वजह है कि स्कूल में शिक्षा का लाभ नहीं उठा पाते। ठीक है, अब मान लो यहाँ पर बहुत ज्यादा होशियार है, इंटेलिजेंट है, प्रतिभाशाली है, <coughs> तो वो कैसे शिक्षा का लाभ नहीं मिलेगा? अब देखो कक्षा में 40 बच्चे हैं, उनमें एक बच्चा आपको मिलता है प्रतिभाशाली, तो आपको 39 बच्चे को आप पढ़ा रहे हो और 40वां बच्चे को जो आप पढ़ा रहे हो उसको पहले से पता है, वो उस स्थिति में स्वयं को ढाल नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि उनकी जो ज्ञान है, उनकी क्षमता है बहुत उच्च है, प्रतिभाशाली 140 से ऊपर जिसकी बुद्धि लब्धि होती है, मतलब बहुत होशियार। और आज तक 140 से ऊपर बुद्धि लब्धि आई थिंक स्वामी विवेकानंद जी की रही होगी मेरे ख्याल से, ऐसा सुनने में आता है। तो उसको आप जीके है समझिए, उसको एक बार सर्च करेंगे गूगल से। ठीक है भाई, तो आज तक किसी की 140 हुई नहीं है भाई। अब ये जो बौद्धिक दृष्टि से ये जो बालक है दो प्रकार के होंगे, एक तो प्रतिभाशाली है और एक मंद बुद्धि। और शैक्षिक स्तर में तीव्र गति से सीखने वाला <coughs> और पिछड़ा बालक। और शारीरिक स्तर की बात करूं तो बहरा बालक, कम सुनने वाला बालक, नेत्रहीन बालक, वाणी दोष वाले बालक, विकलांग बालक, ये सभी बालक शारीरिक रूप से बालक में आते हैं। ठीक है भाई, अब बात करें प्रतिभाशाली, मैंने कहा <coughs> बुद्धि लब्धि की बात, तो ऐसे बालक जिनकी बुद्धि लब्धि 140 से ऊपर होती है उनको बोलते हैं प्रतिभाशाली बालक। अर्थात इनकी जो इंटेलिजेंसी है, बुद्धि है, बहुत ही उच्च होती है, 140 से ऊपर होते हैं, ये प्रतिभाशाली बालक हैं। ठीक है, ये स्वयं निर्णय लेते हैं, आत्मनिर्भर होते हैं। ये अगर ये कुछ बनना चाहता है ना <coughs> ये बन के रहेगा। ये होशियार बच्चे की निशानी है भाई। मान लीजिए किसी होनहार बच्चे को डॉक्टर बनना है या किसी होनहार बच्चे को मान लीजिए इंजीनियर बनना है, अब वो दिन रात एक कर देगा, वो बन के ही रहेगा, क्योंकि वो अपने निर्णय में सक्षम है, वो कुछ बनना चाहते हैं तो बन कर ही रहते हैं। कौन? प्रतिभाशाली बालक। इसकी आत्म क्षमता भी उच्च होती है, रचनात्मक जो विचार हैं इनके पास होते हैं, क्रिएटिविटीज, क्रिएटिव आइडियाज <coughs> इसके पास होते हैं, और इनमें ललक होती है, जिज्ञासा होती है और जानने की चेष्टा करते हैं, और इन्हें ऐसे सपोर्ट की जरूरत होती है भाई जो कि विद्यालय में नहीं मिल पाता। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? ओके, चलिए <coughs> देखो अब हम बात करें यहां पर इसी में सृजनात्मक बालक। तो सृजनात्मक वह अवधारणा है जिससे उपलब्ध संसाधनों या उपलब्ध साधनों से नवीन या अनजानी वस्तु, विचार, धारणा को जन्म दिया जाता है। ठीक हो, देखो सृजन भाई कुछ नया चिंतन करना, कुछ नया बनाना, कुछ नए नए विचार, नए नए धारणा को जन्म देना ही तो सृजन है ना जी। और जिन बालकों में इस प्रकार की योग्यता देखने को मिलती है वही क्या कहलाएगा? सृजनात्मक बालक कहलाएगा। समझ में आ रहा है ना? अब सृजनात्मक बालक के गुण की मैं बात करूं <coughs> तो ये अपसारी चिंतन वाला होता है। अपसारी मतलब मुक्त विचार वाले, बहुत सारे तर्क कर सकता है, चिंतन मनन विचार कर सकता है। मौलिक गुण होते हैं इनमें, प्रवाह होता है, उपयोगिता, उत्पादकता, नवीन ज्ञान की खोज। तो ये सृजनात्मक बालक की विशेषता है। इसको टू दी पॉइंट आप याद रखिए भाई। <coughs> ठीक है, चलिए अब देखो अधिगम अक्षमता, लर्निंग डिसेबिलिटीज, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, यहां से भी प्रश्न आपके बनते हैं। डिसलेक्सिया, पढ़ने की जो कठिनाई होती है ना बच्चों में, वही कहलाता है आपके डिसलेक्सिया, ठीक है। डिसग्राफिया, <coughs> देखो डिसग्राफिया मतलब ग्राफ और ग्राफ मतलब लिखना, तो लेखन से संबंधित समस्या को डिसग्राफिया और पढ़ने की समस्या डिसलेक्सिया। डिसकैलकुलिया, कैलकुलिया मतलब कैलकुलेशन, तो गणितीय संबंधी जब समस्या आती है तो उसको डिसकैलकुलिया कहा जाता है। डिस्मोर्फिया, भ्रम वाली जो स्थिति आती है बच्चों में तो वो डिस्मोर्फिया, अर्थात ये मोर है कि, अर्थात ये मोर है कि कौवा है, है ना, उसके बीच में यदि उसको भ्रम हो रहा है तो यही डिस्मोर्फिया है। अब देखो डिस्फेजिया, तो फेजिया तो बोलने संबंधी विचार। डिस्प्रेक्सिया शारीरिक कौशल के संबंध में विकार है और डिस्थीमिया तनाव संबंधी है। <coughs> ठीक है भाई, याद रखेंगे। अब देखिए बेसिक बेसिक हम इनकी परिभाषा पर ही बात करेंगे। संज्ञान क्या है, एक झलक इस पर भी डालिए। संज्ञान का अर्थ है संज्ञान तो ज्ञान को ग्रहण करना संज्ञान है। तो ज्ञान का अर्थ है सूचनाओं को ग्रहण करना, संज्ञान का अर्थ है, ठीक है। मनुष्य जिस पर्यावरण में रहता है वहां की घटनाओं के प्रति वो अवधारणा बना लेता है, उसी को क्या कहा जाता है भाई, संज्ञान कहा जाता है, ठीक है। अवधारणा अपने मन में बन रही है, मतलब आप उसको ग्रहण किए हो ना अपने मन में, ठीक है भाई, तो यही संज्ञान है। और <coughs> संवेग को देखिए, तो संवेग क्या है, ये वह स्थिति है जिसमें व्यक्ति उत्तेजित हो जाता है। तो संवेग क्या है, एक उत्तेजित अवस्था है संवेग। देखो भाई चौदह प्रकार के संवेग तो, तो आप जानते हैं, और मैकडूगल ने ये संवेग के प्रकार की बात कर रहा हूं मैं, तो चौदह प्रकार के संवेग हैं। और संवेग मतलब उत्तेजित अवस्था को ही संवेग कहा जाता है। कैसे, जैसे गुस्सा, आप जब गुस्सा में होते हो ना तो आपको देख के लोग जान जाएंगे, उत्तेजित, आप उत्तेजित हो रहे हो, यही संवेग है। <coughs> खुशी, आप उत्तेजित हो रहे हो खुशी के मारे, है ना, यही तो है भाई संवेग, अर्थात उत्तेजित अवस्था।
चौदह प्रकार के मूल संवेग मैकडूगल ने कहा है, तो इसको भी देख लेंगे। आप देखिए, एक तरफ मूल प्रवृत्तियां हैं, एक तरफ संबंधित संवेग है। <coughs> पलायन भय, युयुत्सा का क्रोध, निवृत्ति का घृणा, जिज्ञासा का आश्चर्य। और बार-बार आपके प्रश्न बने हुए हैं जिज्ञासा को लेकर, ठीक है भाई। जिज्ञासा का आश्चर्य, शिशु रक्षा वात्सल्य, सरल गति निषाद, रचनात्मक संज्ञानात्मक भावना, संचय प्रवृत्ति स्वामित्व की भावना, सामूहिकता एकाकीपन। और इसके अलावा भी है, देख लीजिए, काम कामुकता, आत्मगौरव श्रेष्ठता की भावना, दैन्य आत्महीनता, भोजन अन्वेषण भूख और हास का प्रमोद। तो आश्चर्य वाला जो है आपका जिज्ञासा बार बार पूछा गया है भाई, ठीक है। <coughs> अभिप्रेरणा पर आते हैं। अभिप्रेरणा क्या है भाई, मोटिवेशन क्या है? तो अभिप्रेरणा एक ऐसी आंतरिक शक्ति या जोश या जुनून होता है। मतलब ये अभिप्रेरणा, मोटिवेशन <coughs> ऐसी एक शक्ति या जुनून है जो व्यक्ति को उसके लक्ष्य की ओर ले जाता है या अग्रसर करता है। जैसे बच्चा मान लो पढ़ाई नहीं कर रहा है, हम बच्चों को मोटिवेट करेंगे कि बेटा पढ़ो, पढ़ लिख के अच्छा इंसान बनोगे, शिक्षक बनोगे, डॉक्टर बनोगे, इंजीनियर बनोगे, है ना। बोलते हैं भाई, एक बच्चे को क्या कर रहे हैं हम, मोटिवेट कर रहे हैं। तो यही मोटिवेशन ही अभिप्रेरणा है, ठीक है। और मोटिवेशन आप क्या करते हो, कक्षा में बोलते हो बच्चों को, या कोई बड़े-बड़े जो विद्यालय रहते हैं देखना, वो कहता है कि कक्षा में जो फर्स्ट आएगा विद्यालय में उनको इनाम दिया जाएगा, शील्ड दिया जाता है, प्रतिवर्ष बड़े-बड़े पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं, शासन द्वारा भी पुरस्कार मिलता है ना भाई। छत्तीसगढ़ में जो मेरिट लिस्ट में आता है वही जो पुरस्कार दिया जाता है उसको भी मोटिवेशन बोलते हैं, ठीक है। समझ गए मोटिवेशन को। अब <clears throat> ये जो मोटिवेशन है, अभिप्रेरणा, वो दो प्रकार के होंगे, आंतरिक और बाह्य अभिप्रेरणा। सबसे पहले देखो आंतरिक। जब भी कोई व्यक्ति आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होता है, अर्थात वो स्वयं से अभिप्रेरित हुआ, मान लीजिए उसके जिस जगह में वो रहता है उसके घर के बगल में कोई लड़का शिक्षक बन गया, वो भी पढ़ाई कर रहा है, अब वो अंदर से मोटिवेट हो गया कि वो भी शिक्षक बन गया, मैं भी दिन रात एक करूंगा और मुझे भी शिक्षक बनना ही है। वो अंदर से मोटिवेट हुआ उसको देखकर।
है ना, उसको मोटिवेशन देने के लिए, उसको प्रोत्साहित करने के लिए ना तो हमने पुरस्कार दिया, ना ही हमने दंड दिया, है ना भाई, ना ही हमने उसको कुछ बोला, वो खुद से मोटिवेट हो गया। तो यही आंतरिक मोटिवेशन है, ठीक है, और ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। अब बाह्य अभिप्रेरणा, तो बाह्य अभिप्रेरणा क्या है भाई? जब हम किसी व्यक्ति को बाहर से मोटिवेट करते हैं तो वो बाह्य मोटिवेशन है। इसके लिए जैसे हम बोलते हैं कल इसको याद करके आना, नहीं आओगे तो मार पड़ेगी। अब उसको बाह्य मोटिवेट कर रहे हैं, ठीक है भाई, अब वो याद करके आएगा, क्योंकि नहीं आएगा तो मार पड़ेगी। तो मार अर्थात दंड भी मोटिवेशन ही है, लेकिन दंड और पुरस्कार का उपयोग ज्यादा नहीं करना चाहिए, याद रखना भाई, ठीक है। तो बाह्य मोटिवेशन हम बाहर से उसको जब मोटिवेट करते हैं ना, तो वो बाह्य मोटिवेशन है, ठीक है। अब कुछ शिक्षण विधि देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई, यहां से भी आपके प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। देखो इंडक्टिव मेथड, <coughs> इसको आगमन विधि कहा जाता है। तो आगमन विधि, इसमें उदाहरण, सबसे पहले बच्चों के सामने बहुत सारा उदाहरण रखा जाता है और जब उस उदाहरण को बच्चा समझ जाए तब बच्चों को लास्ट में नियम बताया जाता है, उसको बोलते हैं आगमन विधि, ठीक है। इसके बिंदुओं को मैं इसलिए लिखा हूं क्योंकि बिंदु डायरेक्ट उठा के आपके परीक्षा में पूछते हैं। देखो भाई, सबसे पहले उदाहरण से नियम की ओर जब आपके विकल्प में रहेंगे, आप बता सकते हो कि ये आगमन विधि है। यह बाल केंद्रित होता है, बच्चों को ध्यान में रखकर, ठीक है। यह करके सीखने पर, भाई आप उदाहरण रख रहे हो बच्चे के सामने तो वो करके सीखेगा ना। बच्चे को मान लीजिए जोड़ना सिखाना है आपको, अब आपको आपने क्या किया, बच्चों को कंचे दे दिए, ठीक है ना। अब कंचे से सिखा रहे हो तो कंचे दे के सबसे पहले आप बच्चों को बताओगे नहीं कि ये जोड़ना है बेटा, ऐसा नहीं बोलना। आप उनको कंचे दिए, बच्चे ने कंचों को मिलाया। अब एक ब-, दो बच्चों को आपने बुलाया मान लीजिए, ठीक है, एक बच्चा था राम और एक बच्चा था श्याम। राम को आपने चार कंचे दिए, श्याम को आपने तीन कंचे दिए। अब बोलो कि बेटा इन दोनों कंचों को आपस में मिला दो। अब बोलेंगे बच्चा चार और तीन सात कंचे हो गए सर, बोलेंगे ना भाई। तब आप लास्ट में उसको बताओगे हाँ यही तो जोड़ है बेटा, अर्थात चार धन, अब नियम पर आओगे ना, चार धन तीन सात। देखो पहले उसको क्या किए, उदाहरण से बताए, जब वो समझ गया तब हमने उसको नियम बताया कि यही तो जोड़ है बेटा, जिसमें जोड़ा जाता है दो संख्याओं को। ठीक है भाई, तो ये आगमन विधि है। ये करके सीखने पर बल देता है, जैसे अभी हमने कहा, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, <coughs> विशिष्ट से सामान्य की ओर और ज्ञात से अज्ञात की ओर पहुंचते हैं, मूर्त से अमूर्त और प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर जाते हैं। बिंदु को याद रखेंगे भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। निगमन विधि पर आइए, जिसे डिडक्टिव मेथड भी कहा जाता है। इसमें नियम से उदाहरण की ओर जाते हैं, जस्ट आगमन का ये उल्टा है भाई। इसमें नियम पहले बता दिया जाता है, बच्चों को बता दिया ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B, बच्चों को हमने नियम पहले बता दिया। अब <coughs> इसी नियम पर क्या किया जा रहा है, मान को रख करके हल किया जा रहा है। तो ये होता है भाई निगमन विधि। ठीक है, यह शिक्षक केंद्रित होता है भाई। बच्चा आया, शिक्षक आया कक्षा में आके नियम लिख दिया। ठीक है, क्षमा करेंगे, थोड़ी समस्या आ गई है। तो क्या हुआ भाई, इसमें बच्चा आया, ठीक है भाई, अब बच्चा क्या करता है, निगमन विधि में कोई भी नियम पहले हम बताए, अब उसी नियम पर बारी बारी बच्चा आता है और बच्चा आकर के उसको हल करता रहता है। ठीक है, तो ये नियम है। इसमें देखो ये जस्ट विपरीत है ना, नियम से उदाहरण की ओर या शिक्षक केंद्रित है, सूक्ष्म से स्थूल की ओर जाते हैं, सामान्य से विशिष्ट, अज्ञात से ज्ञात और प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर। जस्ट ये उल्टा है भाई, याद रखेंगे। ओके, तीसरा आता है समस्या समाधान। <coughs> इसमें बच्चों के सामने कोई समस्या रखी जाती है और बच्चे स्वयं उसका समाधान करते हैं। प्रोजेक्ट विधि, प्रोजेक्ट विधि के जनक किलपैट्रिक हैं, याद रखेंगे भाई। यह अनुभव पर आधारित होता है। इसमें प्रोजेक्ट बच्चों को दिया जाता है करने के लिए। यह समाजीकरण पर, देखिए कोई भी प्रोजेक्ट बच्चों को समूह में दिया जाता है तो यह समाजीकरण पर भी बल देती है, है ना। प्रत्यक्ष विधि, प्रत्यक्ष मतलब स्वयं जिसको देखकर, छूकर, महसूस करके जब करें तो व्याकरण के नियमों का बिना क्या ज्ञान कराए भाषा सिखाई जाती है। ठीक है, विश्लेषण विधि, विश्लेषण करना मतलब छोटे-छोटे भागों में तोड़ना। अब छोटे-छोटे भागों में तोड़कर उसके समस्या का समाधान करें, वो विश्लेषण विधि है। और छोटे-छोटे भाग, भागों को एक साथ जब जोड़ के समस्या समाधान करें तो वो संश्लेषण। संश्लेषण मतलब जोड़ना, विश्लेषण मतलब तोड़ना। ठीक है भाई। अनुकरण विधि, तो इसको कॉपी या नकल करके सीखना भी हम कह सकते हैं। ठीक है, इसमें <coughs> कुछ शिक्षक द्वारा, बड़े द्वारा कुछ किया जा रहा है वैसा हम भी करते हैं और सीखते हैं। व्याख्यान विधि ये बड़ी कक्षाओं के लिए उपयोगी है, लेक्चर मेथड जिसको बोलेंगे, ठीक है भाई। बड़े-बड़े कक्षाओं में थ्योरी रहता है या बड़े-बड़े प्रमेय रहता है तो उसको लेक्चर मेथड से करते हैं, समझ रहे हो ना। तो ये सभी चीजें हैं भाई। चलिए आगे बढ़ेंगे। बाल विकास, <coughs> देखो बालक का क्रियात्मक विकास। अब क्रियात्मक विकास क्या है? तो क्रियात्मक विकास में बालक मांसपेशियों का समन्वय और नियंत्रण सीखता है, ठीक है। स्थूल और पेशी इसको हमने पढ़ लिया है। आकलन और मूल्यांकन पर आते हैं, यहां से आपके पेपर में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं भाई। <coughs> तो देखो आकलन और मूल्यांकन होता क्या है। आकलन क्या है? सबसे पहले यह संवेदनात्मक व रचनात्मक प्रक्रिया है जिसके द्वारा शिक्षक यह ज्ञात करता है कि अधिगम ठीक से हो पा रहा है या नहीं। आकलन, देखो आकलन क्या है भाई, यह एक रचनात्मक या संवेगात्मक प्रक्रिया है जिसमें अधिगम ठीक से हो रहा है कि नहीं उसको जब आकलन करते हैं ना तो यही आकलन कहलाएगा। अर्थात यह शिक्षण प्रक्रिया के दौरान चलने वाली प्रक्रिया। देखो <coughs> मैं कक्षा में गया और वहां मैं पढ़ा रहा हूं और पढ़ाते पढ़ाते मैं बच्चों को देख रहा हूं कौन सा बच्चा पढ़ रहा है, कौन सा बच्चा नहीं पढ़ रहा है, कौन से बच्चा सीख पा रहा है, कौन से बच्चा सीख नहीं पा रहा है। मतलब मैं पढ़ाने के दौरान ही कर रहा हूं ना, शिक्षण के दौरान मैं कर रहा हूं, तो यही तो आकलन है भाई। आकलन कर रहा हूं पढ़ाते पढ़ाते, तो यही आकलन है, भूलना मत, ठीक है। निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है ये, शिक्षण प्रक्रिया के दौरान निरंतर चलता है, ठीक है। अब आकलन के कुछ उद्देश्य पर विचार करें तो देखो इसके निदानात्मक उद्देश्य, शिक्षण अधिगम में सुधार लाना, कठिनाइयों का पता लगाना, है ना। क्या कमी है भाई, उनका निदान करने के लिए भी आकलन जरूरी है। उनमें जो कमी है उनमें सुधार आए, इसके लिए भी आकलन जरूरी है। <coughs> कौन से क्षेत्र में कमी है ये पता लगाएं, इसके लिए भी आकलन जरूरी है, ठीक है। आकलन के दो प्रकार, रचनात्मक आकलन और एक होता है योगात्मक। रचनात्मक आकलन किसको कहेंगे भाई? तो पढ़ाने के दौरान किया गया आकलन रचनात्मक आकलन है, फॉर्मेटिव। देखो अब इसमें पढ़ाने के दौरान किया गया आकलन, इसमें बच्चों के बारे में जानने का ये बेस्ट तरीका है, इसको फॉर्मेटिव आकलन भी कहा जाता है, ठीक है।
रचनात्मक आकलन ये कक्षा कक्ष में किया गया आकलन, और योगात्मक तो साल के अंत में जब उसको हम आकलन करते हैं ना, जैसे अर्धवार्षिक परीक्षा, तिमाही परीक्षा, तीन महीना हम पढ़ा लिए, अब बच्चे कितना सीखा उसका टेस्ट कर रहे हैं, तो ये योगात्मक आकलन है। ठीक है, जो साल के अंत में होता है, जिसको समेटिव बोलते हैं। अर्धवार्षिक परीक्षा, वार्षिक परीक्षा आदि के माध्यम से जो आकलन होता है ना, तो यही योगात्मक है। ठीक है भाई, रचनात्मक और योगात्मक। अब आकलन के तरीके यहां से आपके इंपॉर्टेंट है भाई, ये भी आता है। <coughs> देखो, असेसमेंट ऑफ लर्निंग, सीखने का आकलन जब आता है तो वो समेटिव होगा। असेसमेंट फॉर लर्निंग, सीखने के लिए आकलन आता है तो वो फॉर्मेटिव होगा। सीखने के लिए आकलन आता है तो वो रचनात्मक होगा। सीखने का आकलन आता है तो वो समिति होगा, योगात्मक आकलन। ठीक है भाई। और <coughs> सीखने, देखो सीखने का और सीखने के लिए, ठीक है भाई। और जब स्वयं का आकलन होता है तो सेल्फ असेसमेंट। ठीक है, तो ये दोनों जरूरी है भाई, इसमें से इसको आप बिल्कुल याद रखेंगे। अब बात करें मूल्यांकन क्या होता है। बहुत सारे साथी आकलन और मूल्यांकन में कंफ्यूज होते हैं, तो मैं बहुत बेहतर शानदार तरीका आप सभी को बता रहा हूं। तो यह एक योगात्मक प्रक्रिया है। पाठ्यक्रम के समाप्ति पर विद्यार्थियों की उपलब्धि ज्ञात की जाती है, उसी को बोलते हैं मूल्यांकन। नाम से स्पष्ट है ना, मूल्य का अंकन। अब उनमें क्या मूल्य वृद्धि हुई अर्थात क्या सीखा है, इसी को अंक के माध्यम से देते हैं, वही मूल्यांकन है। मूल्यांकन का उद्देश्य छात्रों की उपलब्धि को अंकों या ग्रेड के माध्यम से पाठ्यक्रम के समाप्ति के बाद बताना ही मूल्यांकन है। तो समझ गए भाई आकलन और मूल्यांकन क्या है। मैं और क्लियर कर दूं, आकलन क्या है। कक्षा कक्ष में पढ़ाने के दौरान जब आप बच्चों का परीक्षण देखते रहते हैं, अवलोकन करते हैं ना कि बच्चों ने कितना सीखा, कौन बच्चे सीख रहा है, कौन बच्चे हल्ला कर रहे हैं, <coughs> तो यह टीचिंग लर्निंग प्रक्रिया के दौरान अर्थात पढ़ाने के दौरान जब बच्चों को अवलोकन करते हैं, उनके सीखने को देखते हैं, तो यही आकलन है। और मूल्यांकन क्या है, पूरे पाठ्यक्रम के समाप्त हो जाने के बाद जब उनको उनका टेस्ट लिया जाता है, पेपर लिया जाता है, उपलब्धि का अंकों या ग्रेड के माध्यम से जब जानकारी ली जाती है तो वो है मूल्यांकन। ठीक है भाई, समझ गए आकलन और मूल्यांकन, भूलना मत।
अब सतत और व्यापक मूल्यांकन इसमें आता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के अनुसार सीसीई में दो क्षेत्र शामिल है भाई, शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक। <coughs> तो देखो, पहला तो शैक्षणिक है जिसको स्कॉलास्टिक एरिया बोलते हैं, और दूसरा है गैर शैक्षणिक जिसको को स्कॉलास्टिक एरिया बोलते हैं। शैक्षणिक अर्थात ऐसे बच्चे जो कि शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे हैं, पढ़ाई में ज्ञानवान हैं, पढ़ाई लिखाई में जिनकी रुचि होती है, तो ये शैक्षणिक स्तर, ऐसे बच्चों को शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का अवसर देना है। उसको शिक्षक बनाओ, डॉक्टर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, है ना भाई, जो शिक्षा के क्षेत्र में वैज्ञानिक बनाओ, उसको शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षणिक जो आ, एरिया में जो स्ट्रांग हो। और जो गैर शैक्षणिक में कौन कौन आता है, सिंगिंग, डांसिंग, प्लेइंग, एक्टिंग, ये सभी, ठीक है, जो जो ज्ञान के अलावा दूसरे क्षेत्र में जो रुचि रहते हैं उसको गैर शैक्षणिक या को स्कॉलास्टिक एरिया बोलते हैं। तो जिनकी रुचि, मान लीजिए बच्चे की रुचि पेंटिंग में है तो बच्चों को उसी क्षेत्र में आगे बढ़िए बढ़ाइए। किसी की रुचि सिंगिंग में है उसको उसी क्षेत्र में आगे बढ़ाओ। तो ये दो क्षेत्र, सीसी ने दो क्षेत्र की बात की है, ठीक है भाई। आगे एसबीए क्या है इसको देखो, तो वयस्कों के संपूर्ण विकास के लिए एसबीए लाया गया है, जो कि असेसमेंट होता है एक प्रकार का, और ये स्कूल में होता है, इसलिए स्कूल बेस्ड एजुकेशन भी इसको कहा जाता है। <coughs> अब रचनात्मक मूल्यांकन का जो ग्रेडिंग पैमाना है ना, इस पैमाना को देख लेंगे भाई, इंपॉर्टेंट है। देखो ये ग्रेडिंग पैमाना आपका सीजी टेट में आ चुका है। इक्यानवे से नौ, इक्यानवे से सौ जिनका अंक आता है ना, उसको ए वन ग्रेड में रखा जाता है। <coughs> और ग्रेड पॉइंट दस, इक्यासी से नब्बे A two grade grade point नौ, इकहत्तर से अस्सी B one grade point eight, इकसठ से सत्तर B two grade grade point seven, इक्यावन से साठ C one grade point six, इकतालीस से पचास C two grade point five, तैंतीस से चालीस डी ग्रेड पॉइंट फोर। तो इस तरह से ये ग्रेडिंग पैमाना है। उपलब्धि का मूल्यांकन, इसके लिए भी, इसके भी जो कुछ टेबल है पैमाने के माध्यम से देखो, ए प्लस जब ग्रेड मिलता है तो उनका उपलब्धि स्तर को क्या बोलते हैं, सर्वोत्कृष्ट। इसमें नब्बे से सौ के बीच का परसेंट आता है ए प्लस ग्रेड में। ए ग्रेड को बोलते हैं उत्कृष्ट, पचहत्तर से नवासी के बीच में आता है।
बी ग्रेड को मिलते हैं बहुत अच्छा, जो कि छप्पन से चौहत्तर में आता है। सी ग्रेड को बोलते हैं भाई अच्छा गुड, जिसको 35 से 55 में, और डी ग्रेड को हम औसत बोल देते हैं, जो कि 35% से कम होता है, औसत बच्चे बोलते हैं ना। तो ये भी उपलब्धि का मूल्यांकन, इसको भी याद रखेंगे भाई, सीजी टेट में आ चुका प्रश्न है, इसलिए मैंने इस टॉपिक को रखा हुआ है। उपचारात्मक शिक्षण क्या है? देखो, उपचार, उपचारात्मक शिक्षण को जानने से पहले हमको उपचार शब्द को समझना होगा। तो उपचार का अर्थ होता है इलाज, होता है ना भाई। तो जब इस प्रकार देखो, एक चिकित्सक मरीजों का, उनके रोगों का उपचार करके उनको उत्तम स्वास्थ्य प्रदान करता है, है ना। कोई भी डॉक्टर है वह मरीजों की बीमारी को पता करके उनका उपचार करता है और उसको ठीक करता है, तो यही उपचार कहलाता है, है ना। तो शिक्षा में, शिक्षा के क्षेत्र में इसे उपचारात्मक शिक्षण का नाम दिया गया है। और ये क्या है भाई उपचारात्मक शिक्षण, इसको पहले समझो। देखो, उपचारात्मक शिक्षण वह विधि है जिसमें शिक्षक बच्चों की शिक्षण में होने वाली कमियों को जानकर उसका उपचार करता है। आप देखो, एक यहां पर शिक्षक डॉक्टर है ना, यहां पर शिक्षक डॉक्टर है और बच्चे मरीज हैं। <coughs> अब देखो बच्चों में क्या कमी है, उनमें क्या समस्या है, मतलब क्या बीमारी है, उस बीमारी को जानकर पता लगाकर उस बीमारी का इलाज करना ही उपचारात्मक शिक्षण है। अर्थात बच्चे क्या सीख नहीं पाए, क्यों सीख नहीं पाए, किस लिए सीख नहीं पाए, उसको जानकर उसके उन्हीं कमियों को दूर करना ही उपचारात्मक शिक्षण कहलाता है। समझ गए साथियों? उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य क्या है? ज्ञान में त्रुटि जो आ रही है उसका अंत हो जाए, अधिगम में दोष है तो वो भी समाप्त हो जाए, कुशल कौशल का विकास हो, मनोवृत्तियों, देखो कुशलताओं मनोवृत्तियों को समाप्त करना, उत्तम भाषा प्रयोग की क्षमता विकसित करना, समय और शक्ति का संचरण या मंद बुद्धि बालकों में आत्मविश्वास लाना, ये उपचारात्मक शिक्षण का उपयोग। ठीक है, उपचारात्मक शिक्षण की विधियां देखो, व्यक्तिगत अध्ययन विधि, त्रुटि शुद्धिकरण विधि, <coughs> व्यक्तिगत भिन्नता आधारित समूह विधि। <coughs> समझ गया भाई उपचारात्मक शिक्षण। अब कुछ व्यक्तित्व परीक्षण की विधियां हैं, इस पर भी आप छोटी-छोटी बात करूंगा, लंबा मैं बात नहीं करूंगा। टीएटी जिसके थीमेटिक एप्रिसेप्शन एपरसेप्शन टेस्ट भी बोलते हैं, या इसको हिंदी में प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण या बालक प्रसंग बोध परीक्षण का नाम दिया गया है, जिसके प्रतिपादक मार्गन व मुर्रे हैं और इनमें कुल 31 कार्ड होते हैं। ठीक है, 31 कार्ड होते हैं जिसमें 10 कार्ड पुरुष के होते हैं और 10 कार्ड <coughs> महिला के होते हैं। ठीक है भाई, अर्थात महिला और पुलिस पुरुष के कार्ड होते हैं, 31 कार्ड टोटल होते हैं। बच्चों को चित्र दिखा करके कहानी लिखने को कहा जाता है। कौन से में? टीएटी परीक्षण। ये व्यक्तित्व परीक्षण है। वैसे ही सीएटी चिल्ड्रन एप्रिसेप्शन टेस्ट, इसको बाल सम परीक्षण, प्रत्यक्ष परीक्षण कहा जाता है। इसके प्रतिपादक कौन है भाई? तो बेलोक हैं। इसमें 10 कार्ड होते हैं और ये 14 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों के साथ किया जाता है। इसमें इच्छाओं की जानकारी होती है। आईबीटी इंक ब्लॉट टेस्ट कहा जाता है, तो रोर्शा का स्याही धब्बा परीक्षण भी इसको कहा जाता है। रोर्शा का स्याही धब्बा परीक्षण याद रखेंगे भाई। इसके प्रतिपादक हरमन सोरसा है, तो इसको सोरसा का स्याही धब्बा परीक्षण कहा जाता है। इसमें 10 कार्ड होते हैं, जिसमें 5 कार्ड पर काले और 5 कार्ड पर सफेद धब्बा तथा 5 कार्ड पर विभिन्न रंग के धब्बे होते हैं। ठीक है, इसकी आकृति को दिखाकर बच्चों को पुनः पूछा जाता है कि जिससे कि विक्रियात्मक, भावात्मक, संज्ञानात्मक परीक्षण किया जा सके। ठीक है भाई। एस सी टी, अब एस सी टी टेस्ट क्या है? सेंटेंस कंप्लेंट टेस्ट। इसमें कुछ देखो वाक्य पूर्ति परीक्षण का नाम दिया गया है ना इसको। इसके प्रतिपादक टेंडलर हैं, पाइन तथा टेंडलर। इसमें एक अधूरे वाक्य खाली स्थान जैसा दिया जाता है, उसी खाली स्थान को भरा जाता है। मैं खुश होता हूं जब मेरे माता-पिता मुझे इनाम देते हैं। मुझे इनाम लिख सकते हो यहाँ कुछ भी, तो बच्चे इसको फील करते हैं। ठीक है भाई, तो इस तरह से ये परीक्षण होता है। तो साथियों इसमें तो पूरा बाल विकास को हमने समाप्त कर दिया और जरूरी चीजें जो बेहद जरूरी है टैग वर्ड्स, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न का जवाब आपको टैग वर्ड्स से ही मिल जाता है। <coughs> तो एक झलक हम टैग वर्ड्स पर भी डाल देते हैं। ये निगेटिव टैग वर्ड्स हैं, यदि ये, ये शब्द आते हैं तो कभी भी उसका उत्तर नहीं होगा, याद रखना। केवल जिस ऑप्शन में केवल हो, मात्र हो, सिर्फ हो, ही हो या ओनली हो, ये निगेटिव है। रटना, याद करना, कंठस्थ करना नहीं होगा। सं दंड, सजा, समस्या, बोझ, हतोत्साहित करना भी निगेटिव है। पुस्तक केंद्रित, शिक्षक केंद्रित अपने आप में निगेटिव है। तो बच्चे कोरी स्लेट, कोरी पट्टी नहीं है भाई, ये निगेटिव है। लैंगिक असमानता की बात हो रही है, ये भी निगेटिव है। बच्चे के विचार, मातृभाषा, त्रुटियों को यदि महत्व नहीं दिया जा रहा, ये भी निगेटिव है। बच्चा निष्क्रिय यदि सीखने वाला है तो भी निगेटिव है। यदि बच्चों को ग्रेड दिया जा रहा है, रोजगार व्यावसायिक उच्च ग्रेड की बात की जा रही है तो भी वो निगेटिव है। तो ये जितने भी बिंदु मैं बताया हूं ये निगेटिविटी है, ठीक है। पॉजिटिव बिंदु को भी देख लीजिए, सर्वांगीण विकास शब्द आता है तो हाँ वही उत्तर है भाई, पॉजिटिव है। करके सीखना, हस्तपरक कौशल, प्रत्यक्ष कौशल जब आता है वो पॉजिटिव है, ठीक है। सर्वांगीण विकास पॉजिटिव है। सम्मान का भाव, लगाव, प्रोत्साहन पॉजिटिव है। जिज्ञासा उत्पन्न करना पॉजिटिव है। बाल केंद्रित शिक्षा, व्यवहारिक कुशलता, ये पॉजिटिव है। इसके अलावा बच्चों के वास्तविक जीवन से या उनके दैनिक जीवन से जब जोड़ा जा रहा है या प्रजातांत्रिक दृष्टिकोण, प्रजातांत्रिक वातावरण स्थापित की जा रही है तो भी पॉजिटिव है भाई। समावेशी शिक्षा, समावेशी कक्षा की बात हो रही है, ये भी पॉजिटिव है। दृश्य श्रव्य सामग्री की बात हो रही है, ये भी पॉजिटिव है, ठीक है। संसाधन का उपयोग हो रहा है, विभिन्न संदर्भों में भाषा के प्रयोग की बात की जा रही है, ये भी पॉजिटिव है। तो साथियों, आज का इस वीडियो में बाल विकास संपूर्ण महामैराथन हमने जल्दी में लिया है और आपका एक रिवाइज वीडियो समझिए इसको, क्योंकि आप बाल विकास पढ़ लिए हैं, पेपर नजदीक है भाई, 20 अगस्त को CG TET CTET का पेपर होना है। CTET august 2023 के लिए स्पेशल जो क्लास है हम इस वीडियो में आप सभी के लिए साझा किए थे, ठीक है भाई। I hope आपको आज की जो क्लास है महामैराथन सीडीपी की आप सभी को अच्छा लगा होगा। तो किसी भी राज्य के हैं भाई, चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपको इसी तरह की क्लासेस, इसी तरह की जो वीडियोस हैं मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।